तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। फाइनली आज का ये जो क्लास होने वाला है ये भी mahamarathon का क्लास होने वाला है, यानी कि आज के इस वीडियो में हम लोग क्लास ट्वेल्थ के उर्दू का must VVI subjective question complete करने वाले हैं। जी हाँ, जितना भी सब्जेक्टिव क्वेश्चन कितना है ये भी बता दे रही हूँ, टॉप 140 क्वेश्चन है, यानी कि मात्र 140 क्वेश्चन ही है जो कि आज के इस एक वीडियो में हम लोग कंप्लीट करने वाले हैं। लेकिन ये मस्ट वीवीआई सब्जेक्टिव क्वेश्चन है, याद रखिएगा। टॉप 140 क्वेश्चन है, मात्र 140, लेकिन मस्ट वीवीआई यानी कि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट ये सब्जेक्टिव क्वेश्चन है। जो भी आप लोगों के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे ना, इन्हीं सब्जेक्टिव क्वेश्चन में से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जो कि आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को करा रही हूँ। यानी कि इन्हीं 140 टॉप 140 क्वेश्चन में से आप लोग के फाइनल एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे, इससे बाहर नहीं रहेगा। और इन 140 जो सब्जेक्टिव क्वेश्चन है इसमें 2 नंबर वाला भी है, 3 नंबर वाला भी है और 5 नंबर वाला भी है, ठीक है ना। तो ये चीज़ ध्यान में रखिएगा। और जिस दिन आप लोगों का उर्दू का एग्ज़ाम है उसके एक दिन पहले रात में ये वीडियो ज़रूर देख कर जाइएगा। ऑब्जेक्टिव का एक वीडियो मैं कराई हूँ, एक ही वीडियो में पूरा ऑब्जेक्टिव कंप्लीट, यानी कि ऑब्जेक्टिव का mahamarathon वो जो वीडियो है उसको एग्ज़ाम के एक दिन पहले रात में देख कर जाना है, और एक ये वीडियो यानी कि सब्जेक्टिव का, ये सब्जेक्टिव के मैराथन का वीडियो देख कर जाना है रात को, यानी कि ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव दोनों का रिवीजन करके जाना है, ठीक है ना। और 4 वीडियो में जो आप लोगों को सब्जेक्टिव क्वेश्चन करा रही थी ना, समझिए कि वही सब्जेक्टिव क्वेश्चन आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को कंप्लीट करा रही हूँ। एक तरह से अगर आप उन चारों वीडियो को देखे हैं तो समझिए कि ये आज के इस वीडियो को देखकर आप लोगों का उन सभी सब्जेक्टिव क्वेश्चन का रिवीजन हो जाने वाला है, एकदम खतरनाक रिवीजन, ज़बरदस्त रिवीजन, ठीक है ना। तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप लोग स्टार्टिंग में ही वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके और सभी लोगों का भला हो। So now without any delay let's go to start.
तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, सवाल यहाँ से स्टार्ट हो रहा है। Class 12th urdu must VVI subjective question with answer लिखा हुआ है और सबसे पहला सवाल आप लोगों को दिख रहा होगा। पहला सवाल क्या है कि फ़रहतुल्लाह बेग और मियादानी मौलवी साहब के घर क्यों जाते थे। आप लोगों को आंसर पता होगा, लेकिन लफ्ज़ों को सजा कर किस तरह से लिखेंगे ये यहाँ पर ध्यान दीजिएगा। और अगर पता भी नहीं है तो फिर आप लोग को आंसर तो पता चल ही जाएगा। तो देखिए फर्स्ट का आंसर जो होगा आप लोग जानते हैं फ़रहतुल्लाह बेग और मियादानी मौलवी साहब के घर पढ़ने के लिए ही जाते थे ना, तो बस आंसर में इस तरह से लिख देना है कि फ़रहतुल्लाह बेग और मियादानी मौलवी नज़ीर अहमद, नज़ीर थोड़ा सा गलत टाइप हुआ है, जाल से रहेगा नज़ीर, और ये यहाँ पर फ़रहतुल्लाह बेग इस तरह रहेगा, ठीक है। फ़रहतुल्लाह बेग और मियादानी मौलवी नज़ीर अहमद के यहाँ तालीम हासिल करने के लिए जाते थे, यानी कि पढ़ने के लिए जाते थे, ठीक है। उस ज़माने में मदरसा और कॉलेज का आज की तरह बाज़ाब्ता इंतज़ाम नहीं था, और अगर था भी तो आज की तरह आम नहीं था। दूसरी बात यह है कि उस ज़माने में यह रिवायत थी कि अमूमन तलबा यानी कि स्टूडेंट उस्ताद यानी कि टीचर के घर पर खुसूसी तौर पर तालीम हासिल करने के लिए जाया करते थे। तो ये हो गया आंसर फर्स्ट का। आप लोग देख सकते हैं कितने अच्छे तरीके से लफ्ज़ों को सजा कर लिखा गया है।
ये इस फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर एक लाइन में भी हो सकता था इतना, लेकिन यहाँ पर ढाई लाइन में कर दिया गया है ताकि आप लोगों को फुल मार्क्स मिल जाए, ठीक है ना। चलिए दूसरा सवाल है कि किस अरबी शायर, एक मिनट रुक जाए, जी हाँ, दूसरा सवाल है कि किस अरबी शायर से मुताल्लिक़ सबक पढ़ाने के दौरान मियाँ रज़ा की छुट्टी हो गई, तो वो अरबी शायर का नाम था मुतनब्बी। तो देखिए लिखा हुआ है कि अरबी ज़ुबान के मशहूर शायर मुतनब्बी के कलाम को पढ़ाने के दौरान मियाँ रज़ा की छुट्टी हो गई। हुआ यूँ कि मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग के साथ मियाँ रज़ा भी डिप्टी नज़ीर अहमद के घर पढ़ने के लिए जाया करते थे। एक दिन मियाँ रज़ा दीवान मुतनब्बी पढ़ रहे थे। अशार में एराब न होने की वजह से मियाँ रज़ा जो है ना, यानी कि मिस्टर रज़ा, अशार को गलत पढ़ दिए। इस पर मौलवी साहब गुस्सा होकर मियाँ रज़ा को दर्स से खारिज कर दिया, यानी कि अपने ट्यूशन से निकाल दिया। तीसरा सवाल फटाफट मैं आप लोगों को पढ़कर बता दे रही हूँ ताकि कम समय में हम लोग टॉप 140 टोटल 40 subjective को सॉरी subjective क्वेश्चन को कंप्लीट कर सके। कम समय में मैं कोशिश करूँगी कि ये टोटल 140 subjective क्वेश्चन को कंप्लीट करा दूँ और आप लोग भी फटाफट देखिए। तीसरा सवाल है कि फ़रहतुल्लाह बेग शेर ख्वानी में किस तरह की गलतियाँ करते थे। Most important question. Farhatullah Baig की सर्फ व तो कमज़ोर थी ही, जिसकी वजह से नज़ीर के यहाँ तदरीस के दौरान जो है शेर ख्वानी में वह आराब की गलतियाँ बहुत किया करते थे। वैसे भी नज़्म पढ़ने में फ़रहतुल्लाह बेग को बहुत दुश्वारी होती थी। आप यहाँ पर इस तरह से भी आंसर लिख सकते थे कि फ़रहतुल्लाह बेग शेर ख्वानी के दौरान एराब की गलतियाँ किया करते थे, ठीक है। और वैसे भी उन्हें फ़रहतुल्लाह यानी कि उन्हें यानी कि फ़रहतुल्लाह बेग को शेर पढ़ने में बहुत दुश्वारी भी होती थी। इस तरह से भी आप लोग लिख सकते हैं। बस आंसर आप लोगों को पता रहना चाहिए, लफ्ज़ों को सजाकर आप लोग खुद से भी आंसर लिख सकते हैं, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर फोर है कि मियाँदानी शेर पढ़ने में कैसी गलती करते थे। तो मियाँदानी जो है शेर ख्वानी में यानी कि शेर पढ़ने के दौरान एराब की तो गलती नहीं करते थे, लेकिन शेर को कुछ इस अंदाज़ में पढ़ते थे कि सुनने वालों को लगता था कि मियाँदानी शेर के बजाय नस्र पढ़ रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फाइव है कि मौलवी साहब के पढ़ाने का क्या तरीका था। तो मौलवी साहब के पढ़ाने का तरीका यह था कि वह पहले बच्चों से ही किताब की इबारत को पढ़वाते और सुनते थे। अगर बच्चे सही सही पढ़ देते तो ठीक, वरना ऐसे गलत इबारत पढ़ने वाले तलबा को दर्स से निकाल देते थे या फिर डांट कर समझाते थे। फिर इबारत दुरुस्त होने के बाद ही इबारत की तशरीह पढ़ाते थे। और इनका पढ़ाने का तरीका ये भी था कि ये जो है ना खुद चौकी चौकी पर यानी कि जो चौकी होता था उस पर बैठते थे और अपने स्टूडेंट को भी यानी कि शागिर्दों को भी चौकी पर ही बैठा कर पढ़ाते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि रॉकफेलर कौन था और वह दौलतमंद कैसे बना। ये भी इम्पोर्टेंट सवाल है। रॉकफेलर रॉकफेलर जो था वो एक अमेरिका का ताजिर था यानी कि बिजनेसमैन था। वह मिट्टी के तेल की तजारत करता था। उसने इब्तिदा में बहुत मामूली सरमाए से तेल की तजारत शुरू की और रफ्ता रफ्ता तरक्की करते करते बहुत दौलत कमाया और एक वक्त ऐसा भी आया कि उसका शुमार दुनिया के चंद अहम और बड़े सरमायादारों में होने लगा। जी हाँ, तो इस तरह से आप लोगों को आंसर लिख देना है। स्टार्टिंग रॉकफेलर जो था ना, वो मिट्टी के तेल का बिजनेस किया, मतलब स्टार्टिंग में, और जो है आप कह सकते हैं मामूली सरमाए से तेल की तजारत शुरू की, यानी कि आप यूँ कह सकते हैं कि स्टार्टिंग में ये बहुत ज़्यादा मेहनत किया, तेल का तजारत यानी कि तेल का बिजनेस स्टार्ट किया, लेकिन धीरे धीरे तरक्की करके ये एक बहुत बड़ा बिजनेसमैन बन गया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवन है कि मिट्टी का तेल इंसान का शरीक गम है कैसे, बताइए। तो मिट्टी का तेल इंसान का शरीक गम इस तरह है कि वह आवाम के हर तबके की मदद और रहनुमाई करता है। जैसे वह गरीब तलबे को अपनी रोशनी में सबक याद कराता है, बूढ़ों को ठोकरों से बचाता है, इसी तेल की रोशनी में चोर चोरी करने में मदद करता है। यानी कि इसी तेल की रोशनी, यानी कि मिट्टी के तेल की रोशनी ही चोर को चोरी करने में मदद करती है और चोर पकड़ने में पुलिस की भी मदद करती है। जुदाई की रात में जब आशिकों का कोई गमख्वार नहीं होता तो मिट्टी का तेल ही अपने वजूद को जलाकर इंसान का शरीक गम हो जाता है और इसलिए मिट्टी का तेल इंसान का शरीक गम है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर एट है कि मिट्टी की बेचारगी और ज़िल्लत पर क्यों तरस आता है। तो मिट्टी की बेचारगी और ज़िल्लत पर इसलिए तरस आता है कि अल्लाह ताला ने दुनिया में चार बुनियादी अनासुर पैदा किए हैं, आग, हवा, पानी और मिट्टी। इन चारों में सबसे ज़्यादा हकीर मिट्टी ही है जो तमाम मखलूक़ात के पाँव तले रौंदी जाती है, पानी की मौत के साथ बह जाती है, हवा के झोंके के साथ उड़ जाती है, आग की तमाज़त और गर्मी के साथ झुलस जाती है, मगर फिर भी उफ़ नहीं करती। इसलिए इसकी बेचारगी और ज़िल्लत पर हमें तरस आता है। इस तरह से आप लोग आंसर लिख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला सवाल है कि मिट्टी की तह में कौन कौन से ख़जाने कुदरत ने छुपा रखे हैं। आप जानते हैं आंसर तो बड़ा ही आसान है। मिट्टी के तेल हमें कुदरत में, देखिए तेल नहीं रहेगा यहाँ पर, तह रहेगा। मिट्टी की तह में, मिट्टी की तह में कुदरत ने ऐसे ऐसे नायाब ख़जाने छुपा रखे हैं। यहाँ पर आप लोग जानते हैं उर्दू टाइपिंग में थोड़ी बहुत मिस्टेक होती है, तो यहाँ पर मैं अपने हिसाब से पढ़कर आप लोगों को समझा दे रही हूँ, भले ही यहाँ पर टाइपिंग गलत हुआ है लेकिन कोई दिक्कत नहीं है। लिखा हुआ है यहाँ पर, मिट्टी के तह में कुदरत ने ऐसे ऐसे नायाब ख़जाने छुपा रखे हैं जिसका कोई जवाब नहीं। उन ख़जानों को काम में लाकर इंसान एक मजहबी आदमी कहलाता है। सोना, चांदी, हीरे, मोती और जेवरात वगैरह मिट्टी के अंदर ही होते हैं। खैर और चीज़ों को तो छोड़िए, मिट्टी के बाज़ टुकड़ों के तह में एक एक किस्म का चिकना और बदबूदार पानी होता है जिसको लोग मिट्टी का तेल कहते हैं। यह दूसरे तमाम कुदरती ख़जानों से ज़्यादा मुफीद है। अगला सवाल, सवाल नंबर दस, कि सैयद सुलेमान नदवी के पढ़ने लिखने का ख़ास मैदान क्या था। तो सैयद सुलेमान नदवी एक गैर मामूली ज़हन के मालिक थे। अरबी अदब अरबी अदब, इस्लामियात, तारीख़, सवाना, अदबियात, ये सब ही सैयद सुलेमान नदवी के पढ़ने लिखने का ख़ास मैदान था। ठीक है ना, तो ये हो गया आंसर। आगे बढ़ते हैं अगला सवाल, क्वेश्चन नंबर 11 है कि पेट के लिए खानों में सबसे ज़्यादा ज़रूरी खाना कौन सा है, इसके मुतालिक सैयद सुलेमान नदवी के ख़यालात वाज़ेह कीजिए। यहाँ पर आप लोगों को बताना है कि पेट के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी खाना कौन सा है और सैयद सुलेमान नदवी कौन सा खाना बताए हैं, ये आप लोगों को बताना है। देखिए जवाब में लिखा है कि पेट के लिए खानों में सबसे ज़्यादा ज़रूरी खाना कौन सा है, इस सिलसिले में मुख्तलिफ़ लोगों का जवाब मुख्तलिफ़ हो सकता है, इसलिए सभी के तजर्बात खाने के सिलसिले में यकसा नहीं होते। जहाँ तक सैयद सुलेमान नदवी की बात है तो इस सिलसिले में उनका ख़याल यह है कि पेट के लिए खानों में सबसे ज़्यादा ज़रूरी खाना नाश्ता है। सुबह सवेरे पेट में कुछ खा लेने से दिन भर के लिए इत्मीनान हो जाता है। अगला सवाल, सवाल नंबर 12 है कि नए और पुराने नुक्ता निगाह से लफ्ज़ सुर्खी का जायज़ा लीजिए। देखिए जवाब में लिख दिया गया है कि आजकल ज़मान आजकल ज़बान में एक लफ्ज़ सुर्खी राइज है जो मज़मून की सुर्खी के लिए इस्तेमाल होता है। सुर्खी लफ्ज़ सुर्ख का सिफ़त है और सुर्ख का मानी लाल रंग का होता है। पहले ज़माने में मज़ामीन लिखने के दौरान मज़ामीन के उन्वान को इम्तियाज़ पैदा करने के लिए सुर्ख रंग की स्याही से लिखते थे। नए दौर में जब छापा खाना ईजाद हुआ तो रफ्ता रफ्ता बाब या मज़मून को सुर्खी कहने लगे और उसके बाद से इस इसी तरह यही रिवाज चलता चला आया और एक तरह से टाइटल को ही क्या कहा जाने लगा, सुर्खी कहा जाने लगा। तो यहाँ पर लिखा गया है कि रफ्ता रफ्ता बाब या मज़मून को सुर्खी कहने लगे, चाहे वह मतलब कि वो जो सुर्खी हो वो काले रंग की रोशनाई से क्यों ना लिखी हो, लेकिन उसको सुर्खी कहा जाने लगा। यानी कि टाइटल भले ही काले रंग का क्यों ना हो, लेकिन उसको सुर्खी कहा जाने लगा। ठीक है ना। तो इस तरह जो है ना लफ्ज़ सुर्खी धीरे धीरे हम लोगों के ज़बान में घुलती मिलती चली आई। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 13 है कि कुल्लिया से क्या मुराद है, अरबी और हिंदुस्तानी ज़ुबान में कैसे इस्तेमाल करते हैं। हमारे हिंदुस्तानी तहज़ीब में कुल्लिया, कुरमा, आम, कलिया भी इसको पढ़ा जाता है, कुल्लिया भी पढ़ा जाता है। तो आप कलिया पढ़िए या फिर कुलिया पढ़िए, बात एक ही है। तो हमारे हिंदुस्तानी तहज़ीब में कलिया या फिर कुलिया कुरमा आम खाना और रोज़मर्रा के इस्तेमाल में है। कुल्लिया की बज़ाहिर शक्ल तो अरबी है, लेकिन इसका मानी अरबी नहीं है। अरबी में इसकी शक्ल कलिया हो सकती है। ठीक है, अरबी में इस की शक्ल कुल्लिया हो सकती है, जो कि कुल्लिया यानी कि कलिया, कलिया हो सकती है जो कल्ली से बना है। कल्ली फेल है जिसका मानी भुनना है। इस तरह भुने हुए गोश्त को कलिया कह सकते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 14 कि इंशाइया निगार को दौरान तख्लीक कैसी आज़ादी मयस्सर होती है। बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है। देखिए जवाब में लिखा गया है कि इंशाइया निगारी का फ़न तंज़ व मिज़ाह के दरमियान का रास्ता है। इंशाइया निगार हमेशा सतह ज़मीन पर चलता है, लेकिन उसको इस कदर आज़ादी हासिल होती है कि वह इंशाइया लिखने के दौरान कभी फ़राज़ की तरफ उठता है तो कभी नशीब की तरफ झुकता है। लेकिन ऐसा वक्त ही, लेकिन ऐसा वक्त ही तौर पर, वक्त ही नहीं होगा, ऐसा वक्ती तौर पर होता है। इंशाइया निगारी थोड़ी देर के लिए फ़राज़ की तरफ भी जाता है और नसीब की तरफ भी ज़रूर जाता है, फिर फ़ौरन अपने मकसद के तरफ लौट जाता है। यानी कि जिस टॉपिक पर इंशाइया लिखा जाता है उस टॉपिक को छोड़कर आप किसी दूसरे चीज़ के बारे में बात कर सकते हैं, किसी दूसरे जगह जा सकते हैं, लेकिन फिर एक वक्त पर आप लोगों को वापस अपने टॉपिक पर ही आना पड़ता है जिस पर आप लोग इंशाइया लिखते हैं। तो इस तरह यही बात लिखा गया है यहाँ पर। क्वेश्चन नंबर 15, 15 नंबर सवाल है कि इंशाइया में अदम तकमील ऐब है या फिर हुनर, वाज़ेह कीजिए। ये भी इम्पोर्टेंट सवाल। देखिए जवाब में लिखा गया है कि अदम तकमील इंशाइया में एक हुनर है, बल्कि इंशाइया की एक इम्तियाज़ी खुसूसियत है, एक विशेषता है। इंशाइया में मौजू की मरकज़ियत तो कायम रहती है, लेकिन इस मरकज़ियत का सहारा लेकर इंशाइया निगार बहुत ही ऐसी बात भी कह देता है जिनका मौजू से कोई गहरा ताल्लुक़ नहीं होता। इंशाइया निगार का मकसद सिर्फ इतना रहता है कि आपको गौर करने पर मजबूर कर देता है कि आप इंशाइया में बिखरे हुए बहुत से इशारात पर गौर फरमाएँ। ठीक है, अगला सवाल है कि इंशाइया और मज़मून में क्या फ़र्क है। तो इंशाइया और मज़मून में बुनियादी फ़र्क ये है कि आम तौर से नसरी अदब में, नसरी खैर इस तरह से लिखा जाता है, ठीक है, यहाँ पर गलत टाइप हुआ है बट कोई दिक्कत नहीं है। नसरी अदब में पेश किए जाने वाले तमाम बातों को मज़मून के जुमले में रखा जाता है, जबकि इंशाइया मज़मून ही की एक किस्म है जिसमें अदम तकमील, इख्तिसार, जिद्दत तराज़ी और खुशगवार ताजगी लाज़मी अंसुर हैं। अगला सवाल, सवाल नंबर 17 कि इंशाइया का खालिक किस शख्स की तरह होता है। तो इंशाइया के खालिक की मिसाल एक गैर मुल्की सयाह की तरह है। जिस तरह एक सयाह को नए मुल्क की बहुत सी ऐसी बातें फ़ौरन मालूम हो जाती हैं जो अहले वतन की नज़रों से ओझल रहती हैं, उसी तरह एक इंशाइया लिखने वाला ज़िंदगी के आम मज़ाहिर के इन ताज़ा पहलुओं को फ़ौरन देख लेता है जो ज़िंदगी में सतही दिलचस्पी के बायस एक आम इंसान की नज़र से ओझल रहता है। ठीक है, अगला सवाल देखिए क्वेश्चन नंबर 18 कि वह मरकज़ी नुक्ता क्या है जिस पर इंशाइया निगार हर बार लौटता है। देखिए यहाँ पर भी थोड़ा सा गलत टाइपिंग हो गया है, वह मरकज़ी हम नहीं रहेगा, वह मरकज़ी नुक्ता क्या है। थोड़ी बहुत उर्दू टाइपिंग में मिस्टेक होती रहती है, इसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगी, लेकिन हाँ ये बात मैं ज़रूर कहूँगी कि मैं ख़ुद से अपने ज़ुबान से ही पढ़कर आप लोगों को समझा दे रही हूँ, तो इससे आप लोगों को समझ में आ जाना चाहिए। ठीक है, वह मरकज़ी नुक्ता क्या है जिस पर इंशाइया निगार हर बार लौटता है। तो उन्वान ही वह मरकज़ी नुक्ता है जिस पर इंशाइया निगार हर बार लौटता है। जी हाँ, उन्वान यानी कि टाइटल, टाइटल को छोड़कर इंशाइया निगार किसी दूसरे मतलब टाइटल यानी कि अपने टॉपिक को छोड़कर इंशाइया निगार किसी दूसरी चीज़ों के बारे में बात कर सकता है, लेकिन वापस उसे अपने उन्वान यानी कि टाइटल पर ही लौटना पड़ता है, अपने टॉपिक पर ही लौटना पड़ता है। अपने मरकज़ी नुक्ते से लम्हे भर के लिए ऊपर और नीचे भी जाता है, ताहम वह हर बार अपने मरकज़ी नुक्ते की तरफ ज़रूर लौटता है। वही बात लिख दिया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल 19 नंबर प्रश्न है, यानी कि सवाल है कि हिजरत इस्तेहकाम की अलामत है कैसे? जवाब में लिखा हुआ है कि हिजरत इस्तेहकाम की अलामत इस तरह है कि हिजरत करने से आदमी तरह तरह के मुशाहदे और तजुर्बात से दो चार होता है। इस तरह महाजिर की फ़िक्र में इस्तेहकाम पैदा होता है। हिजरत एक ऐसा फ़र्ज़ है जिसे आज नहीं तो कल सबको अदा करना है। जो लोग अगर दुनिया में हिजरत के फ़राइज़ की अदायगी से किसी तरह चूक जाते हैं, फिर भी वो आखिरी हिजरत यानी कि मौत से नहीं बच सक पाते हैं। आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल 20 नंबर प्रश्न है कि खाना बदोशों के काफ़िले किस तरह सफ़र करते हैं, मुख्तसरन बयान कीजिए। तो खाना बनो खाना बदोशों यानी कि जो बंजारे होते हैं उनके काफ़िले के सफ़र की मंज़रकशी अहमद जमाल पाशा ने कुछ इस तरह से किया है कि बंजारों का काफ़िला सरगमे सरगर्म सफ़र है। उनके खेमे और ज़रूरियात ज़िंदगी के सामान खच्चरों पर लदे हुए हैं। किसी पर किसी पर एक मिनट रुक जाए, किसी पर मासूम बच्चे खुशी से उछल कूद रहे हैं। देखिए खुशी भी गलत लिखा गया है, खुशी इस तरह से खुशी से उछल उछल कूद रहे हैं, तो किसी गधे पर बिल्लियों के सामने पिंजड़ों में दुबका हुआ तोता बैठा था। आगे आगे बंजारों का सरदार सीना फैलाए बड़ी शान से चलता है और हर तरफ आंखें घुमा कर देखता जाता है। हर एक के हाथ में कोई ना कोई सामान ज़रूर है। किसी के हाथ में गाय की रस्सी तो किसी के हाथ में बकरी की डोरी का सिरा। सबके पीछे सबके पीछे सर झुकाए कुत्ते चल रहे हैं। ये सारी बात है। आगे बढ़ते हैं। इक्कीस नंबर सवाल है कि साइबेरिया की मुर्गाबियाँ मौसम सुरमा में हिजरत क्यों करती हैं? तो ऐसा साइबेरिया की मुर्गाबियाँ मौसम सुरमा में हिजरत इसलिए करती हैं कि उत्तर की ठंडी हवाओं की वजह से उस इलाके में बर्फ़ जमने लगती है, जो मुर्गाबियों के लिए नामुआफ़िक साबित होती है। जब यह मौसम ख़त्म हो जाता है तो फिर वह अपने वतन साइबेरिया वापस लौट आती हैं और अपने अपने घरों में आबाद हो जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कि खाना बदोश ज़िंदगी का कुम्हार है कैसे? जवाब में लिखा हुआ है कि खाना बदोश ज़िंदगी का कुम्हार इस तरह है कि उसका घर और ज़िंदगी का धंधा तो एक मासूम बच्चे के रेत के घर के मानंद है। जिस तरह एक कुम्हार रोज़ाना अपने चाक से तरह तरह के बर्तन बनाता और तोड़ता रहता है, किसी बर्तन की शक्ल ज़रा सी बिगड़ी फ़ौरन उसे तोड़ डाला और नया बर्तन बना डाला, उसी तरह खाना बदोश भी हैं। यह तरह तरह के घर बनाते रहते हैं और ज़रा सी भी कमी महसूस हुई कि उस घर को छोड़ दिया, दूसरी जगह जाकर फिर से एक नया घर तैयार करते हैं। आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल तेईस नंबर सवाल है कि सुलेमानी सुरमे की क्या खूबी थी? जवाब बहुत आसान है। सुलेमानी सुरमे की खूबी यह थी कि जब कोई आदमी उस सुरमे को अपनी आँखों में लगा लेता था तो उसको जिन्नातों की दुनिया नज़र आने लगती थी। यहाँ तक कि सुरमा लगाने वाला उन जिन्नातों से गुफ्तगू भी कर सकता था, यानी कि बातें भी कर सकता था। नेक्स्ट क्वेश्चन कि मुबारक शहजादों, शहजादे को उसके चचा से निजात दिलाने के लिए क्या मशवरा देता है? तो मुबारक शहजादे को उसके चचा से निजात दिलाने के लिए यह मशवरे देता है कि जिन्नातों के बादशाह मलिक सादिक के पास चलो, तुम्हारे महरूम वालिद के दोस्त हैं, वह तुम्हारे बाप की दोस्ती को याद करके तुम्हारी मदद ज़रूर करेगा और तेरा मुल्क तेरे हाथ में आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला सवाल है, देखिए ये हर एक चैप्टर में आप लोगों को एकदम बेहतरीन ढंग से पढ़ाई हूँ। हर एक पॉइंट अगर आप लोगों ने चैप्टर पढ़ रखा है तो ये सारे सवालों का जवाब देना आप लोगों के लिए एकदम हलवा लग रहा होगा, एकदम आसान लग रहा होगा। हर एक क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को पता होगा, बस यहाँ पर शब्दों को, लफ्ज़ों को सजा कर लिख दिया गया है। तो इसी वजह से मैं आप लोगों को ज़्यादा समझा भी नहीं रही हूँ, डायरेक्ट क्वेश्चन पढ़ रही हूँ और आंसर पढ़ दे रही हूँ ताकि जल्दी से कंप्लीट कर दिया जाए आज के इस वीडियो को। टोटल 140 क्वेश्चन हम लोग कम समय में जल्दी कंप्लीट कर पाएँ और उसके साथ साथ आप यूँ कह सकते हैं कि सारा क्वेश्चन कंप्लीट तो हो ही जाएगा, इसके साथ साथ क्वेश्चन पढ़कर मैं आंसर भी पढ़ दे रही हूँ, समझा नहीं रही हूँ, इसलिए ताकि आप लोगों को तो खैर आंसर पता ही है, तो आप बस आंसर को जो मैं पढ़ रही हूँ उससे मिलाइए कि आप लोगों को किस तरीके से लफ्ज़ों को सजा कर लिखना है, बस यही चीज़ आप लोगों को ध्यान देना है। बाकी तो क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को पता ही होगा, अगर नहीं पता है तो कोई दिक्कत नहीं है, आंसर तो लिखा हुआ ही है ऑलरेडी, तो आप जिस क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को नहीं पता है वो क्वेश्चन का आंसर अभी के अभी याद कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, उसका आंसर आप लोगों को पता चल भी जाएगा। तो देखिए 25 नंबर सवाल है कि मलिक सादिक ने शहजादे की मदद के लिए कौन सी शर्त रखी थी? तो मलिक सादिक ने शहजादे की मदद के लिए शर्त, देखिए यहाँ पर भी गलत टाइप है, शर्त रखी थी और वह शर्त यह थी कि उसने एक लड़की की तस्वीर शहजादे को दी और कहा कि उस तस्वीर की लड़की को जहाँ से भी हो तलाश करके लाओ, तब हम तुम्हारी हर तरह से मदद करेंगे। तो ये शर्त था। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 26 कि फ़कीर ने अशरफ़ी लेकर शहजादे से क्या कहा? तो फ़कीर ने अशरफ़ी लेकर शहजादे से कहा कि ए दाता, खुदा तेरा भला करे, शायद मुसाफिर है, इस मुल्क का बाशिंदा नहीं है, किसी ने मुझे एक कौड़ी या एक लुकमा भी नहीं दिया। इस तरह उस फ़कीर ने ज़्यादा से ज़्यादा मतलब ढेर सारी दुआएं दी, किसको दे डाली? तो शहजादे को दे डाली। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 27 है कि मलिक सादिक ने शहजादे को किस बात की ताकीद की, किस बात की धमकी दिया मलिक सादिक ने शहजादे को, आप लोगों को बताना है। तो देखिए जवाब में ऑलरेडी लिखा गया है कि मलिक सादिक ने शहजादे को इस बात की ताकीद की थी कि मेरे काम को नहायत ही होशियारी और ईमानदारी से करना, क्योंकि तू अभी नौखेज़ लड़का है, इसलिए तुझे ज़रा, तुझे बार बार ताकीद करता हूँ कि जज्बात में आकर कोई ख़यानत ना करना और ख़यानत ना करना, वरना
वरना तू आफत में पड़ जाएगा और तुझे मेरी मदद के बजाय बहुत ही परेशानियां उठानी पड़ेंगी। तो इस बात की धमकी जो है ना मलिक सादिक शहज़ादे को देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 28 कि सफ़र पर रवाना होने से पहले मुबारक ने बाज़ार से कौन सी चीज़ें ख़रीदी? तो आंसर में लिखा गया है कि सफ़र पर रवाना होने से पहले मुबारक ने बाज़ार से इत्र वगैरह जो कुछ मलिक सादिक के यहाँ ले जाने के खातिर मुनासिब समझा ख़रीद लिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है 29 नंबर कि टोबा टेक सिंह अपने मुलाकातियों के आने से पहले किस तरह तैयार होता था? तो टोबा टेक सिंह से हर महीने जब उसके रिश्तेदार मिलने के लिए आते तो उसे पता चल जाता था। चुनांचा वह अपने दफदा दफ़ादार से कहता है कि उसकी मुलाकात आ रही है। उस दिन वह अच्छी तरह नहाता, बदन पर खूब साबुन लगाता और सर में तेल डालकर कंघी करता और अपने ऐसे कपड़े जो कभी कभी इस्तेमाल करता हो उस दिन निकलवा कर पहन लेता और सज धज कर मिलने वालों के पास जाता और अगर लोग कुछ पूछते तो खामोश रहता या फिर पंजाबी ज़ुबान में कुछ बोल देता था। वही बोलता था, ऊपर दी गड़गड़ दी एंकस दी बेधनिया दी दाल ऑफ दी मंग ऑफ दी लालटेन, कुछ इसी तरीके से बोलता था। अगला सवाल है 30 नंबर कि अपने आप को खुदा कहने वाले पागल से टोबा टेक सिंह क्यों नाराज़ था? तो पागल खाने में एक पागल ऐसा था जो खुद को खुदा कहता था। उससे जब एक रोज़ बिशन सिंह ने, देखिए मिशन लिखा गया है, बिशन सिंह रहेगा, उस रोज़ एक रोज़ जो है ना बिशन सिंह ने पूछा कि टोबा टेक सिंह पाकिस्तान में है या हिंदुस्तान में? तो उसने कहा कि टोबा टेक सिंह ना पाकिस्तान में है ना हिंदुस्तान में, इसलिए कि मैंने अभी तक हुक्म नहीं दिया। बिशन सिंह कई बार कहा कि वह हुक्म दे दे ताकि झंझट ख़त्म हो जाए, मगर वह खुद बहुत मसरूफ़ था, इसलिए तंग आकर बिशन सिंह जो है ना वो उस पागल से नाराज़ हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, पागलों के बाहमी तबादले के लिए कौन सा फार्मूला अपनाया गया? तो पागलों के बाहमी तबादले के लिए यह यह फार्मूला अपनाया गया कि जो मुसलमान पागल हिंदुस्तान के पागल खानों में हैं उन्हें पाकिस्तान भेज दिया जाए और जो हिंदू और सिख पागल पाकिस्तान के पागल खानों में हैं उन्हें हिंदुस्तान के हवाले कर दिया जाए। ठीक है, अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 32 कि पेड़ पर चढ़े पागल ने किस मसले पर तकरीर शुरू की? तो जवाब में लिखा हुआ है कि पागल खाने में एक पागल ऐसा भी था जो हिंदुस्तान पाकिस्तान और पाकिस्तान हिंदुस्तान के चक्कर में और भी ज़्यादा पागल हो गया और हर वक्त झाड़ू देने लगा और झाड़ू देते देते एक दिन एक दरख्त पर चढ़ गया और दरख्त की टहनी पर बैठकर दो घंटे तक मुसलसल तकरीर करता रहा। तकरीर का मौजू हिंदुस्तान और पाकिस्तान का नाजुक मसला था। Next question, question number thirty three है कि अम्मो के चारों बेटों के नाम और उनके काम बताइए। तो अम्मो के चारों बेटों का नाम खुर्शीद, रशीद, जमशेद और हमीद है। उनमें एक
जो खुर्शीद है वो शिकागो में डॉक्टर थे, रशीद अमेरिका में इंजीनियर थे और जमशेद भी न्यूयॉर्क में इंजीनियर थे। सबसे छोटा बेटा हमीद घर ही पर रहता था, वो अपने माँ बाप के साथ रहता था। पढ़ाई में उसका दिल नहीं लगता था, इसलिए सियासत का रुख किया और कुछ दिनों के लिए मरकज़ी हुकूमत में वज़ीर बन गया। नेक्स्ट क्वेश्चन 34 नंबर है कि अम्मो दुखी क्यों थी? ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। उलझनी उलझी हुई, उलझी सांसों के दर्द को थामे अम्मो दिल ही दिल में सोच रही थी। सुनसान घर, खाली कमरे, सूना आंगन, अंधेरे कमरे में अकेली लेटी वह दर्द से तड़प रही थी। किसी दवा का कोई असर नहीं होता, बदन का कोई हिस्सा काबू में न था। कांपते हाथों से पानी की बोतल उठाने की कोशिश करती तो सारा बिस्तर भींग जाता था। अम्मो ने जायदाद बेचकर चारों बेटों को डॉक्टर, इंजीनियर बनाया। अच्छी डिग्रियां मिलते ही उन सब की पंख निकल आए और उन्होंने अमेरिका और शिकागो की तरफ परवाज़ की ठानी। अम्मो दरअसल इन्हीं बातों से दुखी थी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल 35 नंबर की अम्मो के बेटों ने उनकी मौत के वक्त साथ क्यों नहीं दिया? तो अम्मो बिस्तर अलालत पर पड़ी हुई थी, कैंसर उनके सारे बदन में फैल चुका था। हिंदुस्तान में मुकीम एक बेटे को छोड़कर अमेरिका और शिकागो में बसे उसके बकिया तीनों बेटे अम्मो के इस ख्वाहिश को पूरा करने के लिए आए थे कि माँ के जनाजे को कांधे देंगे, मगर माँ की यह ख्वाहिश भी पूरी नहीं हो सकी। आखिरी बेटा हिंदुस्तान में रहते हुए भी सियासी मसरूफियत की वजह से नहीं आ सका। माँ की मौत नहीं होने पर वही बेटे वापस लौट गए। इस तरह माँ की मौत इस तरह माँ की मौत में किसी बेटे ने साथ नहीं दिया। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल 35 नंबर क्वेश्चन है कि सैयद अजीज़ अहमद ट्रांजिस्टर क्यों ढूंढ रहे थे? तो अपनी बेटी और बीवी, बेटी नहीं रहेगा, बेटे, बेटा रहेगा क्योंकि उनका बेटा था। ठीक है, तो सैयद अजीज़ अहमद जो हैं वो अपनी अपनी बेटा और बे बीवी बेटा और बीवी की बदसलूकी से अजीज़ अहमद जब तंग आ गए और फ़िक्र में इस कदर डूबे कि एक बार सख्त बीमार पड़ गए। ईसीजी करवाया और डॉक्टर को दिखाया तो डॉक्टर ने ख़तरनाक बीमारी का इशारा किया। सिगरेट जो उनका पुराना साथी था उस पर डॉक्टर ने मुकम्मल पाबंदी लगा दिया। अब रातों को तन्हाई में लिखने पढ़ने के दौरान उन्हें सिगरेट की जुदाई का कर्ब सताने लगा। इस कर्ब को मिटाने के लिए उन्हें एक पुराने साथी की याद आई, उनका पुराना ट्रांजिस्टर जो उन्हें दिल की बातें सुनाया करता था। अब वह ट्रांजिस्टर को नहायत शिद्दत से ढूंढ रहे थे। ठीक है, तो इसका आंसर मिल गया कि वो अपनी जुदाई, अपनी तन्हाई को दूर करने के लिए ट्रांजिस्टर को ढूंढ रहे थे। आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कि director director general Syed Aziz Ahmad लोगों के जहनों से क्यों फरामोश हो गए?
ये भी इम्पोर्टेंट सवाल है। डायरेक्टर जनरल सैयद अज़ीज़ अहमद लोगों के जहनों से इसलिए फरामोश हो गए कि सुबुकदोशी के बाद उन्होंने गाड़ी रखना छोड़ दिया तो लोगों से मिलना मिलाना कम हो गया, इसलिए लोग भूल गए कि वह डायरेक्टर जनरल भी थे और नेम प्लेट भी लगाया तो सिर्फ अज़ीज़ अहमद का, जिसका नतीजा में लोग यह भी भूल गए कि वह सैयदज़ादे भी थे। यहाँ तक कि लोग यहाँ यह भी भूल गए कि अज़ीज़ अहमद नाम का कोई एक शख्स भी है। ठीक है, तो इस तरह लोगों के जहनों से सैयद अज़ीज़ अहमद फ़रामोश हो चुके थे। अगला सवाल है कि आप डायरेक्टरी की लाश कब तक कांधे पर लिए फिरेंगे, यह बात बीवी ने सैयद अज़ीज़ अहमद से क्यों कही? तो यह बात बीवी ने सैयद अज़ीज़ अहमद से इसलिए कही कि डायरेक्टर के ओहदे से रिटायर होने के बाद सैयद अज़ीज़ अहमद तकरीबन बेकार हो गए थे और अक्सर दोनों मियाँ बीवी बीमार भी रहने लगे थे, इसलिए तंगी में गुज़र बसर होती थी। इधर डायरेक्टर साहब सोचते थे कि अब कोई काम भी करेंगे तो वह डायरेक्टरी से कमतर दर्जे का ही होगा और इसी वजह से वह किसी भी काम को पस्त समझते थे और इसीलिए बीवी ने सैयद अज़ीज़ अहमद को समझाया कि डायरेक्टरी के लाश को कब तक कांधे पर ढोते रहेंगे। अगला सवाल देखिए, क्वेश्चन नंबर थर्टी एट है कि आप बहुत काबिल और बड़े दानशूर हुआ दानिश्वर हुआ कीजिए, असल बात यह है कि आपको मादी फ़ायदा क्या हुआ, बेटे ने यह बात क्यों कही? देखिए बड़ा ही बदतमीज़ उनका बेटा रहता है और जवाब में देखिए लिखा गया है, इसका अर्थ मतलब इसका मानी लिखा गया है कि बेटे ने यह बात अपने बाप से क्यों कही। जवाब में है कि बेटे ने अपने बाप यानी कि सैयद अज़ीज़ अहमद जो कि सुबुकदोश रिटायर डायरेक्टर जनरल थे, यानी कि वो डायरेक्टर जनरल के पोस्टर पोस्ट से रिटायर हो चुके थे, उनसे यह बात इसलिए कहे कही कि आप ख्वाह बहुत बड़े काबिल और दानिश्वर हो लीजिए, लेकिन आपको इससे मादी फ़ायदा क्या हुआ। बेटे के कहने का मकसद यह था कि आप चाहे कुछ भी कीजिए लेकिन हमें आमदनी से मतलब है, यानी कि चाहे आप जहाँ से ला कर दीजिए, बाप का मतलब है औलाद के लिए आमदनी का ज़रिया। अगर बेटे को बाप से कोई मादी फ़ायदा नहीं मिला तो बाप बाप का वजूद ही बेकार है। देखिए कितना मतलब बेशरम और नहायत बदतमीज़ किस्म का उन, उनका बेटा रहता है जो कि इस तरह से अपने बाप का मजाक उड़ाता है और बाप से इस तरह बात करता है। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन है कि पागल खाने के वह लोग जिनका जहनी तवाज़न बिल्कुल दुरुस्त था किस परेशानी में गिरफ़्तार थे। जवाब में लिखा हुआ है कि पागल खाने में कुछ लोग ऐसे थे जिनका जहनी तवाज़न बिल्कुल दुरुस्त था। उनकी परेशानी यह थी कि वह लोग बुनियादी तौर पर कातिल थे जिनके रिश्तेदार जिनके रिश्तेदारों ने अफसरों को कुछ रिश्वत देकर पागल खाने भिजवा दिया था ताकि वह फांसी की सज़ा से बच जाएं। यह लोग इतना तो समझते थे कि हिंदुस्तान तकसीम हो गया है और पाकिस्तान बन गया है, लेकिन अखबारात से उनको सही वाक़यात का इल्म नहीं हो पाता था कि पाकिस्तान कहाँ है, हिंदुस्तान में है या पाकिस्तान में। अगर पाकिस्तान में है तो फिर कुछ दिनों पहले इसी जेल में रहकर वो हिंदुस्तान में थे।
ये कैसा हो गया, ये कैसे हो गया, यही सोच रहे थे, मतलब इसी परेशानी में गिरफ्तार थे। अगला सवाल चालीस नंबर कि शहज़ादा फ़कीर की बेटी को देखकर बेहोश क्यों हो गया? तो देखिए, शहज़ादा फ़कीर की बेटी को देखकर इसलिए बेहोश हो गया कि वह कि एक तो वह लड़की नहायत ही हसीन व जमील थी और दूसरी बात यह कि ये वही लड़की थी जिसकी तलाश में मलिक सादिक ने उसे भेजा था। जब उसने मलिक सादिक की दी हुई तस्वीर को हाथ में लेकर लड़की से मिलाया तो यह वही लड़की थी जिसकी तलाश में वह सात सालों से दर दर की खाक छान रहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इकतालीस है कि अब्दुर्रब और अब्दुल्ला भैंसा कौन था? तो अब्दुर्रब जो था वो धोरन गांव के स्कूल का हेडमास्टर और अब्दुल्ला भैंसा उसी गांव के सरपंच का लड़का था। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 42 कि अफसाना इब्राहिम सक्का के खालिक कौन है और यह किस मजमुए से अखज़ किया गया है? यानी कि अफसाना इब्राहिम सक्का के लिखने वाले कौन हैं और इसको किस किस किताब से लिया गया है? जवाब में लिखा हुआ है कि अफसाना इब्राहिम सक्का सब, सब खाक, सब का एक मिनट रुक जाए, यहाँ पर थोड़ा गलत टाइपिंग हुआ है। अब अफसाना इब्राहिम सक्का जो है ना, इसके खालिक सलाम बिन रज़ाक हैं। सलाम बिन रज़ाक महाराष्ट्र सूबे के रहने वाले हैं और यह कहानी वहीं के समाजी पस मंज़र में है। यह अफसाना सलाम बिन रज़ाक के अफसानवी मजमुए यानी कि कहानी का किताब शिकस्ता बूतों के दरमियान से माखूज़ है, यानी कि शिकस्ता बूतों के दरमियान नाम की किताब से ये अफसाना यानी कि कहानी लिया गया है। यह समाज के कमज़ोर तबके से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों की कहानी है। अगला क्वेश्चन है कि अफसाना भूले बिसरे गीत की तलख़ीस पेश कीजिए। जवाब में लिखा हुआ है कि ज़ेर निसाब अफसाना भूले बिसरे गीत शफ़ी जावेद का एक नुमाइंदा अफसाना है। किसी भी एक अफसाने का तलख़ीस लिखने के लिए बोल सकता है, ठीक है, कोई भी अफसाना, भूले बिसरे गीत हो या फिर टोबा टेक सिंह हो, ठीक है, या फिर आप यूँ कह सकते हैं जिलानी बानो का कौन सा अफसाना है, मतलब कोई भी अफसाना दे देगा और उसकी तलख़ीस करने के लिए बोलेगा, यानी कि ओवरव्यू करने के लिए शॉर्टकट में आप उसका ओवरव्यू कर दीजिए। तो यहाँ पर देखिए भूले बिसरे गीत का जैसे पूछा गया है तो यहाँ पर ओवरव्यू यानी कि तलख़ीस पेश के पेश किया गया है कि ज़ेर निसाब अफसाना भूले बिसरे गीत शफ़ी जावेद का एक नुमाइंदा अफसाना है। कहानी कुछ इस तरह है कि सैयद अज़ीज़ अहमद को डायरेक्टर जनरल के अहदे से रिटायर हुए दस साल का अरसा बीत चुका था। उन्होंने गाड़ी हटा दिया तो तो गांव तो लोगों से, यहाँ पर लोगों रहेगा, तो लोगों से मिलना मिलाना भी कम हो गया। यहाँ तक कि अज़ीज़ अहमद लोगों के, एक मिनट, यहाँ तक कि अज़ीज़ अहमद ने घर में नेम प्लेट भी सिर्फ अज़ीज़ अहमद का लगाया। इससे नुकसान यह हुआ कि रफ्ता रफ्ता पहले लोग यह भूले कि अज़ीज़ अहमद कोई डायरेक्टर भी थे, फिर यह यह भी भूल गए कि अज़ीज़ अहमद सैयदज़ादे भी थे। यहाँ तक कि एक वक्त ऐसा आया कि लोग यह भी फरामोश कर गए कि अज़ीज़ अहमद नाम का कोई आदमी भी था। अब अज़ीज़ अहमद सिर्फ
अब अज़ीज़ अहमद सिर्फ चचा जान या फिर नाना जान रह गए थे। ठीक है, तो इस तरह लंबा चौड़ा देखिए तलखीश पेश कर दिया गया है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चौवालीस नंबर सवाल है कि प्रॉमिस अफसाने का खुलासा या फिर तलखीश पेश कीजिए। बस इसी तरीके से क्वेश्चन पूछा जाता है। देखिए जैसा कि पूछ दिया है कि प्रॉमिस मतलब कोई भी एक अफसाना यानी कि कहानी दे देगा और कहेगा कि इसका खुलासा कीजिए, मतलब कोई ना एक कोई ना कोई एक अफसाना या फिर नज़्म का खुलासा करने के लिए ये तो पक्का है कि पूछेगा, याद रखिएगा। तो चलिए देखते हैं प्रॉमिस अफसाने का खुलासा किस तरह से किया गया है। देखिए लिखा गया है कि अफसाना प्रॉमिस जिलानी बानो का एक हकीकत पसंद अफसाना है। देख सकते हैं कितना अच्छा अंदाज़ है आंसर लिखने का, इसी तरीके से आप लोगों को भी लिखना है। अफसाना प्रॉमिस जिलानी बानो का एक हकीकत पसंद अफसाना है। इस अफसाने में इंसानी रिश्तों के खोखलेपन की अक्कासी की गई है। कहानी कुछ यूँ है कि हिंदुस्तान के एक ख़ानदान में अम्मो नाम की एक ख़ातून है। अम्मो इस कहानी की मरकज़ी किरदार यानी कि मेन कैरेक्टर भी है और एक जागीरदार ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती है। उनके शौहर वकील हैं। अम्मो ने अपने बेटे को आला तालीम दिलवाया। उनके चार बेटे इस तरह हैं, जमशीद, खुर्शीद, रशीद और हमीद, जिनमें तीनों बड़े बेटे को अम्मो ने जागी अपनी जायदाद बेचकर डॉक्टर और इंजीनियर वगैरह बना दिया, लेकिन छोटा बेटा हमीद पढ़ने में बिल्कुल भी दिलचस्पी नहीं रखता था। चुनांचा वह एक सियासी पार्टी ज्वाइन किया और रफ्ता रफ्ता वज़ीर के ओहदे तक पहुंच गया। तीनों बड़े बेटे अम्मो को अकेले छोड़कर दूसरे मुल्क में अपने परिवार के साथ रहने लगे और छोटा बेटा हमीद भी अम्मो को अकेले छोड़कर दिल्ली चला गया। इसी बीच अम्मो को कैंसर का मर्ज़ दबोच लिया। अब दो साल बीत चुके थे। टेलीफोन के ज़रिए कभी कभी माँ से बेटों की गुफ्तगू हो जाती थी। अम्मो के सभी बेटों ने अम्मो से ये प्रॉमिस किया था कि वो अपनी माँ के जनाजे को कांधे देंगे। जब माँ की हालत नाजुक हो चली तो बेटे के बेटे को फ़ोन किया गया। तीनों बेटे जो दूसरे मुल्क में थे कांधे देने के लिए आ गए। छोटा बेटा हमीद का कहना था कि मैं तो हिंदुस्तान में ही हूँ, अम्मो की जब भी मौत होती है आप लोग हमें कॉल करके बुला लीजिएगा। देखिए कितना मतलब ये वाहियात किस्म का ये लड़का है। उसके बाद से क्या हुआ, अम्मो को कांधे देने के लिए मतलब यहाँ पर लिखा गया है कि आप लोग जब भी भी अम्मो की मौत होती है आप लोग हमें कॉल कर दीजिएगा, कॉल करके बुला दीजिएगा, मैं कांधा देने के लिए आ जाऊंगा। अम्मो का इंतकाल तो नहीं हुआ और उनके बेटे अम्मो की खादमा ख्वाजा बी को डॉलर और रियाल देकर वापस चले गए। इस तरह अम्मो के बेटे अम्मो के जनाजे में शरीक भी ना हो सके। मतलब ये शॉर्ट कट बताया गया है, पूरी कहानी मैं आप लोगों को एकदम डिटेल में पढ़ाई हूँ जब चैप्टर पढ़ा रही थी तो, तो वहाँ पर अगर आप लोग ये समझ में नहीं आ रहा है तो चैप्टर पढ़े होंगे, चैप्टर पढ़ेंगे तब आप लोगों को ये कहानी एकदम बेहतरीन ढंग से समझ में आएगी। तो फिलहाल यहाँ पर सिर्फ आप यूँ कह सकते हैं खुलासा किया गया है, तलखीश पेश की गई है। आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव है कि अफसाना इब्राहिम सक्का के पेश नज़र सलाम बिन रज़ाक की जज्बात निगारी पर रोशनी डाली है। तो जवाब में लिखा गया है कि अफसाना इब्राहिम सक्का अफसाना इब्राहिम सक्का सलाम बिन रज़ाक का एक जज्बाती अफसाना भी कहा जा सकता है। इस अफसाने में सलाम बिन रज़ाक ने जज्बात निगारी पर भरपूर तवज्जो दी है। अफसाने के मरकज़ी किरदार इब्राहिम सक्का हैं। बिल्कुल मामूली शक्ल व सूरत का यह गरीब साकी अपनी ज़िंदगी की तकालीफ, महरूमियाँ और उसकी हसरतों से अच्छी तरह वाकिफ़ है। वह फितरतन खुददार और मेहनती है। वह किसी के रहम व करम और दूसरों के टुकड़े पर जीना नहीं चाहता है। यह तमाम बातें कहानी के ज़रिए सलाम बिन रज़ाक ने बहुत ही उम्दा तरीके से बयान कर दिया है। उसके इश्क के अलमनाक अंजाम की ड्रामाई पेशकश में सलाम बिन रज़ाक ने जज्बात निगारी की कमाल का मुजाहिरा किया है। ठीक है, तो ये हो गया आंसर। आगे बढ़ते हैं। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 46 है कि मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने हिंदुस्तानियों की चाय को सयाल हलवा क्यों कहा है। तो मौलाना आज़ाद के बारे में पहली बात तो यह है कि वह चाय में दूध नहीं डालते थे बल्कि सादी चाय पीते थे। दूसरी बात यह है कि वह सादी चाय में चीनी बहुत कम डालते थे। हिंदुस्तान में अंग्रेज़ों के ज़रिए जब चाय का रिवाज़ हुआ तो उसमें दूध डालने की रिवायत चल पड़ी और चीनी की मकदार भी बढ़ा दी गई। रफ्ता रफ्ता एक तीसरी तब्दीली यह हुई कि चाय में दूध डालने के बजाय दूध में चाय डाला जाने लगा। नतीजा यह निकला कि चाय का असली मकसद जो है ना वो फौत हो गया। इसलिए मौलाना आज़ाद ने हिंदुस्तानियों की चाय को सयाल हलवा कहा गया। ठीक है, ये बात तो बिल्कुल सही है। चाय का मतलब होता है कि उसमें सिर्फ चाय पत्ती होना चाहिए और पानी होना चाहिए, और चीनी अगर डालना है तो सिर्फ थोड़ा सा, एकदम बहुत कम, ना के बराबर, नाम लायक। ठीक है, लेकिन हिंदुस्तानियों की चाय में क्या होता है, चीनी रहता है, पानी रहता है, चाय पत्ती, उसके बाद से उसमें दूध डालो, फिर अदरक, लहसुन, प्याज वगैरह जो भी डालना है, मतलब अदरक डाला जाता है, सौंफ, इलायची वगैरह जो भी डाला जाता है, तो वो डालकर सयाल हलवा जैसा बना दिया जाता है। तो इसीलिए मौलाना अबुल कलाम आज़ाद हिंदुस्तानियों की चाय को सयाल हलवा कहें। क्वेश्चन नंबर 47 देखिए, मौलाना आज़ाद ने अपनी पसंदीदा चाय की जो खुसूसियात बयान किए हैं उन्हें इख्तिसार के साथ लिखिए। तो देखिए, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने चाय के लिए अपनी पसंदीदा खुसूसियात यानी कि अपने पसंदीदा जो क्वालिटी है, विशेषताएं हैं जो बयान किए हैं वो इस तरह है कि वह चाय है पत्ती जिसके पैदावार सिर्फ चीन में होती है। देखिए यहाँ पर थोड़ा सा मिस्टेक हुआ है, मतलब कि यहाँ पर मौलाना अबुल कलाम आज़ाद जो है कहना चाहते हैं कि वो चाय पत्ती जो है ना, चाय पत्ती है, चाय पत्ती, वो चाय पत्ती की असली पैदावार सिर्फ चीन में होती है। ठीक है, यानी कि चीन में ही असली चाय पत्ती होती है। मौलाना आज़ाद के मुताबिक हिंदुस्तानियों, हिंदुस्तान या लंका में, श्रीलंका में जो पैदावार चाय की होती है वह दरअसल नकली चाय की पत्ती है, यानी कि असली चाय की पत्ती चीन में होती है। और चीन की चाय पत्ती का जो पेड़ होता है ना, पेड़ पौधों को उठाकर ही हिंदुस्तान में लाया गया, हिंदुस्तान में भी इसकी फसल होने लगी, उसके बाद से फिर श्रीलंका में भी लेकर, मतलब इसका जो असरात है वो श्रीलंका में भी देखा गया। ठीक है, तो इस वजह से मौलाना अबुल कलाम आज़ाद का कहना है कि हिंदुस्तान या लंका में जो पैदावार चाय की होती है वह दरअसल नकली चाय की पत्ती है। दूसरी बात यह है कि चाय सादा होनी चाहिए, यानी कि उसमें दूध नहीं डाला जाना चाहिए। तीसरी बात यह है कि चाय में शक्कर बराए नाम डाला जाना चाहिए, बल्कि अगर शक्कर डाला ही ना जाए तो ज़्यादा बेहतर है। Next question, question number forty eight है कि आज़ाद ने जेल के अहाते की किसी पुराने कब्र को देखने के बाद किन कैफियत का इजहार किया है। जवाब में लिखा है कि जेल के अहाते में किसी पुरानी कब्र को देखकर मौलाना आज़ाद ने बहुत मौलाना आज़ाद बहुत मुतासिर हुए थे। चुनांचे एक ख़त में ख़ुद फरमाते हैं कि जिस जेल में मैं कैद हूँ उसमें उसके अहाते में एक पुरानी कब्र है। यह तो नहीं मालूम कि यह किसकी कब्र है, लेकिन सैकड़ों बार इस कब्र को देखने के बाद फ़ितरी तौर पर इस कब्र और कब्र वालों से एक निस्बत सी पैदा हो गई है। अब तो इसे बार बार देखने को जी चाहता है। Next question, question number forty nine कि तीसरे ख़त को पढ़ते हुए मौलाना आज़ाद की बेगम की कैसी तशबीह उभरती है। जवाब में लिखा गया है कि तीसरे ख़त को पढ़ने के बाद मौलाना आज़ाद की बेगम ज़ुलेखा की शख्सियत की जो तशबीह उभरती है वह इस तरह है कि ज़ुलेखा बेगम एक वफ़ादार, समझदार और सुलझी हुई ख़ातून थी। वह बीवी की हैसियत से मौलाना आज़ाद को अपनी ज़ात से कोई तकलीफ़ नहीं पहुंचाना चाहती थी। यहाँ तक कि बिस्तर अलालत पर रहती थी तो जेल में मौलाना आज़ाद को यही ख़त लिखती थी कि मैं बिल्कुल ठीक हूँ, तशवीश की कोई बात नहीं है। पचास नंबर क्वेश्चन की नज़्म गुफ्तगू का खुलासा यानी कि मुख्तसर खुलासा लिखिए। मैं बोली ना, कोई भी एक नज़्म या फिर कोई भी अफसाना का खुलासा लिखने के लिए बोलेगा आप लोगों के एग्ज़ाम में, ये तो क्वेश्चन पक्का है कि आएगा। तो आप लोग नज़्म पढ़े हैं, हर एक अफसाना को पढ़े हैं, पूरी कहानी जानते हैं, आप आसानी से खुलासा कर सकते हैं। खुलासा का मतलब क्या कि उस नज़्म में, उस कहानी में क्या-क्या बताया गया है, यही खुलासा कर देना है, ठीक है ना। तो नज़्म गुफ्तगू का यहाँ पर खुलासा देखिए किया गया है। गुफ्तगू नज़्म के खालिक अली सरदार जाफ़री हैं, यानी कि लिखने वाले कौन हैं, अली सरदार जाफ़री। यह नज़्म हिंदू हिंद और पाक की दोस्ती के नाम लिखा गया है और दोनों मुल्कों के दरमियान पैदा होने वाले मसाइल से निजात की तरकीब भी बताई गई है। शायर दोनों मुल्कों की तारीख़ से भी वाकिफ़ है, इसलिए उन्होंने दोनों मुल्कों के हुक्मरानों को मशवरा दिया है कि उन मसाइल का हल गुफ्तगू के ज़रिए ढूंढा जाना चाहिए। गुफ्तगू एक ऐसी चीज़ है जिससे दुनिया के बड़े बड़े मसाइल आसानी से हल हो जाते हैं। शायर को भी हिंद और पाक के मसाइल का हल गुफ्तगू में ही नज़र आता है, इसलिए वह चाहता है कि दोनों ममालिक के दरमियान एक ऐसी मुलाकात हो जो इतनी तवील हो कि दोनों ममालिक की आपसी मसाइल और दुश्मनी आखिरकार ख़त्म हो जाए। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल इक्यावन नंबर क्वेश्चन है कि ज़ुबान के पत्ते से आवाज़ की तितली उड़ जाएगी, यह बताकर शायर किस हकीकत की तरफ इशारा कर रहा है। तो ज़ुबान के पत्ते से मुराद नुक़्त व सदा की तितली है। चुनांचा शायर कहता है कि जब मौत होने वाली होती है तो इंसान के ज़ुबान से आवाज़ की तितली उड़ जाती है, यानी कि ज़ुबान से आवाज़ निकलना बंद हो जाता है।
बावन नंबर सवाल है कि मौत की आमद से पहले जो मंज़र पेश किया गया है उसे अपने अल्फाज में बयान कीजिए। देखिए, अपने अल्फाज में बयान कर दिया गया है। अली सरदार जाफ़री ने अपनी नज़्म मेरा सफ़र में इब्तिदा में ही मौत का एक मंज़र पेश किया है। चुनांचा शायर कहता है कि मौत आने से पहले आँखों की रोशनी ख़त्म हो जाएगी, हाथों की हरकत ख़त्म हो जाएगी, ज़ुबान की गोयाई छीन ली जाएगी और इंसानी तितली की तरह दुनिया से दुनिया से जो है ना उजड़ जाएगा। जी हाँ, उजड़ जाएगा और मौत से हम किनार हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर फिफ्टी थ्री कि आँखों के दिए कब बुझ जाते हैं? तो मेरा सफ़र नज़्म में आँखों के दिए बुझ जाने का मतलब यह है कि जब मौत आती है तो आँख भी बेजान हो जाती है और उसकी रोशनी ख़त्म हो जाती है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फोर की शायर ने तड़पते कतरे की क्या खूबी बयान की है? जवाब में लिखा गया है कि शायर ने इस नज़्म में अपने आप को एक तड़पता हुआ कतरा करार दिया है और तड़पते हुए कतरे की कुछ खसूसियात भी बयान की है। शायर कहता है कि कतरा दरिया का कम तरीन हिस्सा है, फिर भी वह अपने वजूद को दरिया में ज़म करके सफ़र में मसरूफ़ रहता है। माज़ी की सुराही से निकलकर हाल की तामीर करता है और हाल के सफ़र से मुस्तकबिल का तसव्वुर पेश करता है। अगला सवाल कि मौत के बाद शायर किस तरह अमर हो जाएगा? तो शायर अली सरदार जाफ़री कहते हैं कि मौत के बाद अमर हो जाऊंगा, यानी कि जब मैं मर जाऊंगा तो लोग मुझे याद करेंगे। अगर मैंने दुनियावी ज़िंदगी में अच्छा काम किया है तो लोग मुझे अच्छे कामों से याद करेंगे, यानी मेरी अच्छाई ही मेरे मरने के पीछे ज़िंदा रखेगी। छप्पन नंबर क्वेश्चन है कि क्या नज़्म खेती एक पुरअसर नज़्म है? तो जी हाँ, बिल्कुल है। अमीक हनफी की ज़ेर निसाब नज़्म खेती फ़िक्री एतबार से एक पुरअसर नज़्म है। इस नज़्म का मरकज़ी किरदार है वक्त, जो है ना इस नज़्म का मरकज़ी किरदार है। देखिए वहाँ यहाँ पर वक्त छूट गया है। वक्त इस नज़्म का मरकज़ी किरदार है। शायर ने इस नज़्म में इस हकीकत को बयान करता है कि हम तमाम इंसान वक्त की खेती हैं। वक्त हमें बढ़ने के मौका देता है और जब हम फसल की तरह तैयार हो जाते हैं तो मामूल के मुताबिक इंसानों को वक्त का लुकमा बनना ही पड़ता है। इस तरह हम कह सकते हैं कि नज़्म खेती मजमूई तौर पर एक पुरअसर नज़्म है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वक्त इंसानों को क्या मौका देता है? तो वक्त के हाथों ही इंसान के मुकद्दर का फ़ैसला होता है, एक ऐसा फ़ैसला जिसका नतीजा हमेशा फ़ना की शक्ल में ही ज़ाहिर होता है। इस तरह हम कह देखते हैं कि वक्त हमें उभरने और तरक्की करने का मौका तो ज़रूर देता है, लेकिन इसके बावजूद अगर हम इस मौके से फ़ायदा ना उठाएं तो यह हमारी समझ का कसूर है। और जो व्यक्ति, जो इंसान वक्त रहते चीज़ों को नहीं समझ पाता है तो आगे चलकर तो समय भी उसको बहुत ही अच्छे तरीके से समझा देता है। वक्त बहुत ही अच्छे तरीके से वक्त आने पर उस इंसान को समझा देता है। इसी वजह से वक्त रहते इंसान को संभल जाना चाहिए, समझ जाना चाहिए और सीख जाना चाहिए, नहीं तो वक्त तो बहुत ही अच्छे तरीके से समझाएगा कि एक ही बार में आप समझ जाएंगे। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी एट है कि हम वक्त की खेती किस तरह है, नज़्म खेती के हवाले से जवाब दीजिए। लिखा गया है कि नज़्म खेती के शायर अमीक हनफी है। इस नज़्म का एक हिस्सा बढ़ने और बढ़ने और बनने से जुड़ा है तो दूसरा हिस्सा इंसानी ज़िंदगी के लाज़मी अंजाम से जुड़ा है। इस नज़्म के ज़रिए शायर लोगों को यह बताना चाहता है कि वक्त हमें अपनी ज़िंदगी में बढ़ने और सुधरने का मौका देता है और जब हम फसल की तरह तैयार हो जाते हैं तो वक्त खुश होता है और आखिरकार आखिर में इंसानों को वक्त का लुकमा बनना ही पड़ता है। क्वेश्चन नंबर 59 कि शायर की किस बात पर मिस हंस कर नहीं बोलती है, उस मौके पर वह शायर से क्या कहती है? शायर ने जब कलीसा में जाकर अंग्रेज़ी मैम से अपनी मोहब्बत का इजहार किया और इज़्ज़त व दौलत व मज़हब को उसके हुस्न व हुस्न पर निसार करने की बात कही तो वहाँ मिस ने हंसने के बजाय त्योरी चढ़ाकर मुसलमानों से नफ़रत का इजहार किया। साठ नंबर सवाल है कि नज़्म बर्क़ कलीसा का खुलासा कीजिए। अब यहाँ पर जो कविता बर्क़ कलीसा है, बर्क़ कलीसा, इसका खुलासा लिखना है। देखिए लिख दिया गया है कि नज़्म बर्क़ कलीसा अकबर इलाहाबादी का एक तंज़िया व मज़ाहिया नज़्म है। इस नज़्म में शायर फरमाते हैं कि एक दिन कलीसा में मैं गया तो एक हुस्न व जमाल की नमूना मिस से दो चार हो गया। फिर उस मिस के हुस्न व जमाल, चाल ढाल, नाज व अंदाज़, गुफ्तगू और बेपनाह हुस्न का तज़किरा करते हैं। यहाँ तक कि शायर ने अपने दिल के बेकरारी का भी इजहार किया है। फिर मिस से इजहार इश्क भी फरमाते हैं। मिस त्योरी चढ़ाकर मोहब्बत की कबूलियत के बजाय इस्लाम और उसके उसूल व नज़रियात पर सख्त तनकीदी करती है। शायर मिस के तमाम खुराफात को खामोशी से सुन लेता है। फिर फिर इस्लामी तहज़ीब और मुसलमानों के खोखलेपन, इस्लाम का रोना रोते हुए मिस के सामने कहता है कि अब मुसलमानों में पहली सी इस्लामी जोश वगैरत नहीं रही और यह कि आज का मुसलमान सिर्फ नाम का मुसलमान रह गया है और ख़ुद को भी उसी हैसियत से मिस के सामने पेश करता है। यहाँ तक कि अपने इस्लाम को किस्सा माजी तक कह देता है। इस बात को सुनकर मिस मुस्कुराती है और फिर रजामंदी का इजहार करती है। आगे बढ़ते हैं इकसठ नंबर क्वेश्चन कि अकबर इलाहाबादी अपने नज़्म का उन्वान बर्क़ कलीसा क्यों रखे हैं? तो अकबर इलाहाबादी ने अपने नज़्म का उन्वान बर्क़ कलीसा इसलिए रखे हैं कि बर्क़ कलीसा के मानी होता है कलीसा की बिजली, इसलिए शायर अंग्रेज़ी मैम को बर्क़ से ताबीर करते हुए नज़्म का उन्वान बर्क़ कलीसा रखा। बासठ नंबर क्वेश्चन कि मुतशायर खुद को खोटा सिक्का क्यों कह रहा है? मुतशायर खुद को खोटा सिक्का इसलिए कह रहा है कि वह असल शायर तो है नहीं, दूसरे शोरा से कलाम ख़रीद कर या किसी कदीम शायर की दीवान से चंद गज़ल की नकल करके अदबी महफ़िलों में पढ़ लेता है और शायर की हैसियत से अपना तारुफ़ करा लेता है, लेकिन अगर उसे अशआर के लिए कह दिया जाए तो उसकी सारी कलई खुल जाएगी, इसलिए वो अपने आप को खोटा सिक्का कहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन
कि ममूले ने शाही का चोला बदल लिया, इससे शायर क्या कहना चाहता है? तो ममूले ने शाहीन का चोला बदल लिया, इससे शायर कहना चाहता है कि मुतशायर ने शायर का चोला बदल लिया। मतलब यह है कि ममूले को मुतशायर से ताबीर किया गया है और शाहीन को असली शायर से ताबीर किया गया है। यानी किसी अदबी महफिल में मुतशायर ने किसी से कलाम खरीद कर अरबाब ज़ौक़ से वाहवाही लूट लिया और लोगों में गलतफहमी पैदा करके असल शायर बन गया, क्योंकि मुतशायर असली शायर होता ही नहीं है। यही बात है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फोर कि मुतशायर उर्दू का जनाजा किस तरह निकालेगा? तो नज़्म मुतशायर में मुतशायर उर्दू का जनाजा इस तरह निकालेगा कि वह खुद तो शायर है ही नहीं, दूसरों का कलाम चुरा कर या ख़रीद कर शायर बनता फिरता है, हमेशा गिरगिट की तरह रंग बदलता रहता है। ऐसे लोग तो अदब के लिए बासे नंग होते हैं और अपनी जहालत से ज़राफ़त के पर्दे में उर्दू का जनाजा निकालते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फाइव की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। सवाल है कि अदब के लिए ख़ुद को बासे नंग मुतशायर क्यों कह रहा है? बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है। देखिए टॉप 140 क्वेश्चन है, यानी कि सारा का सारा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट ही है। अब इसमें भी जो मैं आप लोगों को बता रही हूँ कि हाँ ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, तो समझिए कि वो अभी के अभी उस क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को याद कर लेना है। तो देखिए जवाब में लिखा गया है कि मुतशायर अदब के लिए खुद को बासे नंग इसलिए कह रहा है कि दूसरों का कलाम खरीद कर या चुरा करके शायर तो बन गया है, लेकिन कभी कभी उसका ज़मीर ज़िंदा हो जाता है तो उसे अपनी कम आएगी का एहसास होने लगता है। उन्हीं लम्हात में मुतशायर अपने आप को अदब के लिए बासे नंग समझता है। नेक्स्ट क्वेश्चन छियासठ नंबर कि शायर, शायर नहीं शेर, देखिए यहाँ पर शेर रहेगा एन से, शेर नहीं कहने के बावजूद किन बातों के सबब मुतशायर की शोहरत और अहमियत कायम हुई, बयान कीजिए। तो शेर नहीं कहने के बावजूद मुतशायर की शोहरत और अहमियत इसलिए कायम हो गई कि वह शायरों की खुशामदीद, खुशामद और चापलूसी करता है, शायरों की दावतें करता रहता है, शायरों और बड़े लोगों के सामने बिल्ली की तरह म्याऊं म्याऊं करता है। इसकी शायरी की चिराग में तेल नहीं है, लेकिन फिर भी हर अदबी महफिलों में बुलाया जाता है। अपनी इन्हीं खसूसियात की वजह से मुतशायर हमेशा शेरी सफ़र में रहता है, यहाँ तक कि मुल्क से बाहर का भी सफ़र किया करता है। झरिया, धनबाद, दिल्ली, पूना होते हुए पेरिस और लंदन भी पहुँच जाता है। जी हजूरी और खुशामद में वह कभी नहीं थकता है। गैरत को ख़त्म कर चुका है। शायर नहीं होने के बावजूद शायर बना फिरता है और अपने आप को अदब की दुनिया का सिकंदर भी समझता है। अगर उसका बस चले तो वाही की पूंजी उड़ा ले, यहाँ तक कि दीवान अकबर पे कब्ज़ा भी कर ले। मुख्तसर यह है कि मुतशायर नहीं होने के बावजूद चापलूसी, खुशामद, झूठ और मक्कारी जैसी खसूसियात के बिना पर समाज में अपनी शोहरत और अहमियत कायम कर लेता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन
नज़्म हम नहीं जानते में शायर ने ज़िंदगी को नाकाबिल तरसील हिकायत क्यों कहा है? तो नज़्म हम नहीं जानते में शायर ने ज़िंदगी को नाकाबिल तरसील हिकायत इसलिए कहा है कि शायर इस नज़्म के पहले हिस्से में तन्हाई महसूस करता है और अपने गैर यकीनी मुस्तकबिल से मायूस नज़र आता है और फ़िक्र की दरिया में गर्क होकर सोच रहा है, न जाने मेरा मुस्तकबिल कैसा होगा। घबरा कर आखिर में वह कह उठता है कि हम नहीं जानते कि मेरा मुस्तकबिल कैसा होगा, इसलिए कि ज़िंदगी एक हिकायत है जिसकी तरसील मुमकिन ही नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन, ए बहर ए जद अमजद से मुखातिब होकर शायर ने किन ख्यालात का इजहार किया है? देखिए जवाब में लिखा है कि नज़्म हम नहीं जानते में शायर जहाँ पहले हिस्से में मायूसी की कैफियत से दो चार था, नज़्म के दूसरे हिस्से में शायर की कैफियत बदल जाती है। इस हिस्से में शायर के अंदर उम्मीद की किरण नज़र आती है, उसे ज़िंदगी से कुछ उम्मीदें वाबस्ता होने लगती है, उसे कुछ होने का एहसास होता है। वह तन्हाई में जो बातें सोच रहा है अब वह उससे अलग सोचता है और उसके अंदर उम्मीद की लहर दौड़ जाती है। बुलबुले गज़ल ख्वाह क्यों हो गई? बहुत ही इम्पोर्टेंट सवाल है। बुलबुले गज़ल ख्वाह हो गई कहने से गालिब का मकसद यह है कि जब मिर्ज़ा गालिब एक शायर की हैसियत से मुग़लिया दरबार में पहुँचे तो दरबार में उर्दू शायरी का इतना चर्चा हुआ और उसको इतनी मकबूलियत हासिल हुई कि दरबार और दिल्ली का हर शख्स शायरी की तरफ मुतवज्जा हो गया और शेर कहने पर आमादा नज़र आने लगा। यानी दिल्ली में शेर व शायरी का अच्छा खासा माहौल बन गया। इसी वजह से मिर्ज़ा गालिब कहते हैं कि मैं, मैं क्या बोला जाता है उसको यहाँ पर बुलबुले गज़ल, मैं चमन में क्या गया, जी हाँ याद आ गया, मैं चमन में क्या गया गोया दबिस्तान ही खुल गया, सुनकर मेरे नाले बुलबुले भी गज़ल ख्वाह हो गई। ये पूरा शेर है कि मैं चमन में क्या गया गोया दबिस्तान ही खुल गया, सुनकर मेरे नाले बुलबुले भी गज़ल ख्वाह हो गई। ये शायर इसीलिए कहते हैं, यानी कि मिर्ज़ा गालिब इसीलिए कहते हैं कि मैं दिल्ली क्या गया, ठीक है, मैं दिल्ली क्या गया कि एक दबिस्तान ही खुल गया, यानी कि जब मैं दिल्ली पहुंचा मुगलिया दरबार में तो मेरे, मेरी शेर व शायरी को सुनकर एक तरह से आप यूँ कह सकते हैं कि स्कूल ही खुल गया, दबिस्तान ही खुल गया, आप यूँ कह सकते हैं एक तरह से मदरसा ही खुल गया, ठीक है, जिसमें सभी लोग, दिल्ली के सभी लोग, हर एक शख्स जो है ना शेर व शायरी की तरफ मुतवज्जा हो गया, मोटिवेट हो गया। और उसी को मतलब ताबीर करते हुए मिर्ज़ा गालिब कहते हैं कि बुलबुलें भी गज़ल ख़्वाह हो गई, यानी कि दिल्ली का हर शख्स भी गज़ल कहने लगा। ठीक है, सत्तर नंबर सवाल है कि शायर ने बताया है कि वह पत्थर नहीं है, उसने ये बात क्यों कही है? जवाब में लिखा है कि शायर मिर्ज़ा असदुल्ला ख़ां गालिब ने बताया कि वह पत्थर नहीं है। गालिब के इस कौल का पस मंज़र यह है कि शायर अपने एहसास की नज़ाकत का इजहार करते हुए यह बात कहे हैं कि मैं पत्थर नहीं हूँ जो बेहिस हो जाऊँ, मेरे अंदर भी एहसास है।
ठीक है, और इसी वजह से मैं एक जगह पर हमेशा के लिए नहीं रह सकता। इकहत्तर नंबर क्वेश्चन है कि शायर ने अपने बारे में यह बात क्यों कही है कि वह लौह है जहाँ पर हर्फ मुकर्रर नहीं है। तो गालिब अपने गज़ल के तीसरे शेर में यह बात कहे हैं कि मैं लौह जहाँ पर हर्फ मुकर्रर नहीं हूँ। इसकी वजह यह है कि शायर अपनी गुर्बत और मुफलिसी से हद दर्जा परेशान है और गुर्बत को मुआशरे में अच्छी नज़र से नहीं देखी जाती, इसलिए शायर लोगों की बदसलूकी से परेशान होकर यह बात कहता है कि लोग मुझे क्यों परेशान करते हैं, मैं हर्फ मुकर्रर तो नहीं हूँ कि दुनिया में बार बार आता रहूँ। अगला सवाल कि गालिब की ज़िंदगी की हालात बयान कीजिए। बहुत ही इम्पोर्टेंट सवाल ये भी है। आंसर में लिखा गया है कि मिर्ज़ा असदुल्ला ख़ां गालिब का असल नाम असदुल्ला बेग ख़ान था। गालिब की पैदाइश सत्रह सौ संतानवे ईस्वी को आगरा में हुई। वालिद का नाम मिर्ज़ा अब्दुल्ला बेग और वालिदा का नाम इज़्ज़तुन्निसा बेगम था। मिर्ज़ा गालिब तकरीबन पाँच साल के थे तो उनके वालिद का इंतकाल हो गया, चुनांचे उनके चचा नसरुल्लाह बेग ख़ान ने उनकी परवरिश की। चंद सालों के बाद चचा भी नहीं रहे। अब गालिब बराह रास्त अपनी माँ इज़्ज़तुन्निसा बेगम की सरपरस्ती में आ गए। तेरह साल की उम्र में मिर्ज़ा गालिब की शादी इलाही बख्श खां मारूफ की बेटी उमराव बेगम से हुई। शादी के चंद साल के बाद गालिब ने दिल्ली में मुस्तकिल सकूनत इख्तियार कर ली। क़याम दिल्ली के दौरान गालिब को माली तंगियों का सामना करना पड़ा। ख़ानदानी वजीफ़ा के लिए उन्होंने दिल्ली का भी सफ़र किया, लेकिन नाकाम रहे। जब मुग़लिया दरबार से उनका बाज़ाब्ता ताल्लुक़ हो गया तो उनके हालात मुआफ़िक होने लगे, लेकिन कुछ सालों के बाद ही गदर का हंगामा हो गया, जिसकी वजह से सारा मामला ही उल्टा पड़ गया। आखिरकार रामपुर के दरबार से वाबस्ता हो गए। उसके बावजूद भी हालात में कुछ ख़ास तब्दीली नहीं आई। इसी परेशानी के आलम में उनका इंतकाल दिल्ली में ही हो गया। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तिहत्तर नंबर क्वेश्चन है कि इसी ज़मीन में दरिया दरियाएँ समाये हैं क्या क्या, यहाँ ज़मीन में दरिया समाये हैं से क्या मुराद है। तो इसी ज़मीन में दरिया समाये हैं से ज़ाहिरी मुराद शायर की फ़रहाद के वाक़ये की तरफ इशारा है, यानी फ़रहाद जिसने पहाड़ को खोद कर दूध की नहर निकाली, आखिरकार वह भी इसी मिट्टी में मिल गया। कैसे कैसे मशहूर लोग दुनिया में हुए और आखिरकार ज़मीन में समा गए। इसी वजह से शायर ज़मीन में दरिया समाये होने की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, यगाना ने उर्दू गज़ल की तारीख़ में कौन सा तजुर्बा किया, इस पर इस मौजू पर एक मुख्तसर नोट लिखिए। देखिए नोट लिख दिया गया है, मुख्तसर नोट लिखना है। यगाना चंगेज़ी ने अपनी गज़लों में एक नया तजुर्बा किया है। उनकी गज़लों को पढ़ते हुए नस्र का गुमान नहीं होता। यगाना का एक नया तजुर्बा यह भी है कि इस तरतीब को नस्र होने से बचाने के लिए क्या क्या की तकरार है। यह क्या क्या एक तरफ फ़न की ज़रूरत को पूरा करता है तो दूसरी तरफ ख़्याल को उसकी ख्याल को उसकी आखिरी, देखिए एक तरफ तो फ़न की ज़रूरियात को पूरा करता है तो दूसरी तरफ ख्याल को उसकी आखिरी हद तक पहुंचाने की कोशिश करता है। दूसरी गज़ल में भी यगाना चंगेज़ी ने अपनी बातें इसी सलीके से पेश किया है। इस गज़ल की तीसरी शेर में फ़रहाद की तरफ इशारा किया गया है, लेकिन मानवी सतह पर एक नई सूरत पैदा की गई है। तो ये नया तजर्बा देखने को मिलता है यगाना चंगेज़ी की गज़ल में, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। पचहत्तर नंबर क्वेश्चन है कि किया ज़बह गैरत को बनकर कसाई और मिली है मुझे दौलत बेज़मीरी का मतलब बयान कीजिए। तो किया ज़बह गैरत को बनकर कसाई का मतलब है कि अगर गैरत रहेगी तो मुतशायर नहीं बन पाएगा, यानी गैरत उसे शायर बनने नहीं देगा। इसीलिए मुतशायर ने गैरत को इस तरह ज़बह कर डाला कि फिर दोबारा उसका एहसास ही ना हो। मुझे दौलत बेज़मीरी का मतलब होता है कि अगर गैरत और ज़मीर इंसान के दिल में ना हो तो दुनिया में कुछ भी कर सकता है, इसलिए बेज़मीरी भी एक किस्म की दौलत है। उसी दौलत को बुनियाद, उसी दौलत की बुनियाद पर ही लोग मुतशायर बन जाते हैं।
देखिए अब अगला सवाल है सवाल नंबर 76 कि समझता हूँ मगर दुनिया को समझाना नहीं आता। यगाना ने दुनिया को समझाना नहीं आता क्यों कहा है, या फिर यगाना दुनिया को समझाना नहीं आता क्यों कह रहे हैं? तो देखिए जवाब में लिखा गया है कि ज़ेर नज़र मिसरा यगाना चंगेज़ी की ज़ेर निसाब दूसरी गज़ल के मक्ते का दूसरा मिसरा है। इस मिसरे में शायर कहता है कि मुझे दुनिया और इस दुनिया के सियासी हालात पर गहरी नज़र है, मैं यह सभी बातें खुद तो समझता हूँ मगर दुनिया को समझाना नहीं आता। यानी शायर खुद समझने का दावा भी करता है और वह इन तमाम बातें को दुनिया को समझाने से कासिर है, इसलिए शायर कहता है कि दुनिया को समझाना नहीं आता। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है कि नीला साइबान से क्या मुराद है? नीला साइबान से शायरी की मुराद आसमान का साया है। शायर के मुताबिक सूरज अगर शायर, शायर पर मेहरबान नहीं है तो क्या हुआ, सूरज तो कायनात का एक दिन एक तिनका, यहाँ पर तिनका रहेगा। मतलब नीला साहिबान से शायर की मुराद आसमान का साया है। शायर के मुताबिक सूरज अगर शायर पर मेहरबान नहीं है तो क्या हुआ, सूरज तो कायनात का एक तिनका है। शायर को नीले आसमान के साए पर पूरा भरोसा है, इसलिए शायर रंज जो अलम, देखिए रंज व अलम, इसलिए शायर रंज व अलम की हालत में भी मायूस नहीं है। यहाँ पर शायद टाइप हो गया है, शायर रहेगा, शायर रंज व अलम की हालत में भी मायूस नहीं है। अगला सवाल 78 नंबर की खलीलुर रहमान आज़मी का ताल्लुक उर्दू अदब के किस तहरीक से रहा? तो याद रखिएगा तरक्की पसंद अदबी तहरीक, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, खलीलुर रहमान आज़मी की दो मुआसरीन का नाम बताइए। तो खलीलुर रहमान आज़मी के दो मुआसरीन का नाम लिख दिया गया है नासिर काज़मी और इब्न इंशा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन 80 नंबर की खलीलुर रहमान आज़मी का पेशा क्या था? तो तदरीस का। खलीलुर रहमान आज़मी की अदबी खिदमात पर रोशनी डाली है, ये इक्यासी नंबर सवाल है। और देखिए जवाब में लिखा गया है कि खलीलुर रहमान आज़मी एक साथ शायर और नक्काद दोनों हैसियत से अहमियत के हम अहमियत के हामिल रहे। खलील रहमान आज़मी की तीन शहरी मजमुए शाये हो चुके हैं। कागज़ी पैरहन, नया अहदनामा, ज़िंदगी ए ज़िंदगी, आसमा ए आसमा के नाम से उनकी शायरी का एक इंतखाब भी 2000 में मंज़र आम पर आया। उनके तनकीदी मज़ामीन के मजमुए फ़िक्र व फ़न, ज़ाविया निगाह और मज़ामीन नौ, मसनवी सहरुल बयान पर भी एक भरपूर मुकदमा लिखकर उन्होंने शाये किया। रशीद अहमद सिद्दीकी की निगरानी में खलील रहमान आज़मी ने तहकीक की थी। उनका तहकीकी मुकाला उर्दू में तरक्की पसंद अदबी अदबी तहरीक के नाम से शाये हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शायर ने सर अलम मिलाकर कितने अदद का इजाफ़ा किया है? तो शायर अता काकवी ने सर अलम मिलाकर एक अदद का इजाफ़ा किया है, यानी तेरह सौ इक्यासी इक्यासी में एक का इजाफ़ा करके तेरह सौ बयासी हिजरी बनाया है। तिरासी नंबर क्वेश्चन कि गम अरशद में अरशद के दो बेटों का भी जिक्र है, दोनों का नाम बताइए। तो दोनों बेटों का नाम रहता है जमील और अकील। अरशद काकवी और अता काकवी में क्या रिश्ता है? तो अरशद काकवी और अता काकवी में बाप और बेटे का रिश्ता है, यानी अरशद काकवी महरूम बेटा बेटे थे और अता काकवी उनके बाप थे। पचासी नंबर क्वेश्चन की कादरी से किस बुज़ुर्ग की निस्बत ज़ाहिर होती है? तो लफ्ज़ कादरी से गौस पाक की गौस पाक हज़रत मोहिउद्दीन अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह की निस्बत ज़ाहिर होती है। छियासी नंबर क्वेश्चन की मीनार तस्कीन से क्या मुराद है? तो मीनार तस्कीन से मुराद तसल्ली के स्तून है। सत्तासी नंबर क्वेश्चन है कि मौलाना निज़ामुद्दीन किस साल अमीर शरीयत मुंतखब हुए? ये भी इंपॉर्टेंट सवाल है। तो मौलाना निज़ामुद्दीन उन्नीस सौ निन्यानवे ईस्वी में अमीर शरीयत हिजरी यहाँ पर रहेगा, ईस्वी ईस्वी ही रहेगा, उन्नीस सौ निन्यानवे ईस्वी में अमीर शरीयत मुंतखब हुए। ठीक है। छियासी नंबर क्वेश्चन कि अता काकवी के हालात ज़िंदगी पर रोशनी डालिए। तो अता काकवी का असल नाम सैयद अताउल रहमान था, सत्रह सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे। यहाँ पर थोड़ा सा टाइपिंग मिस्टेक हो गया है। बिहार के मर्दुमखेज बस्ती मर्दुमखेज गांव के काकों में पैदा हुए। अदबी दुनिया में अता काकवी के नाम से मशहूर हुए। पटना यूनिवर्सिटी से उर्दू और फ़ारसी में एमए किया और बिहार यूनिवर्सिटी से मुजफ्फरपुर में प्रोफेसर हुए। सदर जमहूरिया हिंद की तरफ से उन्हें सर्टिफिकेट ऑफ ऑनर्स के खिताब से भी नवाजा गया। आठ मार्च उन्नीस सौ अंठानवे बरस, देखिए बरस गलती से टाइप हो गया, उन्नीस सौ अंठानवे ईस्वी को पटना में उनका इंतकाल हो गया। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल सत्तासी नंबर क्वेश्चन है कि अनीस के खिलाफ में किस मसनवी निगार का नाम आता है? तो मीर हसन मसनवी निगार का नाम आता है। मरसिया की अज्जाए तरकीबी क्या है? तो देखिए मरसिया का अज्जाए तरकीबी मैं यहाँ पर लिख दी हूँ। अज्जाए का तरकीबी का मतलब होता है मरसिया में क्या क्या चीज़ें होनी चाहिए। तो सबसे पहला है चेहरा। इस हिस्से में अमूमन हमद, नात, मनकबत और मुनाजात वगैरह तमहीद के तौर पर बयान किए जाते हैं। दूसरा है सरापा, तीसरा है रुखसत, तीसरा है चौथा है आमद, पांचवा है रजिज़ और छठा है जंग, सातवां है शहादत और आठवां है बीन। तो सरापा में जैसा कि चेहरा में क्या किया जाता है, हमद, नात, मनकबत और मुनाजात वगैरह तमहीद के तौर पर बयान किए जाते हैं। सरापा इस हिस्से में मरसिया के हीरो का जिक्र होता है। हीरो का हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु से जंग में जाने के लिए इजाज़त लेना शामिल है और आमद में हीरो का घोड़ा पर सवार होकर शान और शौकत के साथ जो है ना, शान व शौकत के साथ आना, ठीक है। रिजिज़ हीरो के ज़ुबान से अपने जंग में महारत का इजहार करना, जंग हीरो को किसी नामी पहलवान से या दुश्मन की फ़ौज से बहादुरी के साथ लड़ना, और शहादत हीरो का दुश्मन के साथ ज़ख्मी होकर शहीद हो जाना, और बिन हीरो की लाश पर उसके अज़ीज़ व ख़ास अज़ीज़ व ख़ुसूसन औरतों का रोना वगैरह शामिल है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 89 है कि हरनौटा किसे कहते हैं? खूबसूरत और गठीले बदन को के नौजवान को हरनौटा कहा जाता है। म्यांमार किसको कहा जाता है? तो राजमिस्त्री को। रेहट से क्या मुराद है? रेहट कुएं से पानी निकालने वाला एक आला है जिसमें पहिए लगे रहते हैं, यानी कि एक मशीन है। मुसन्निफ़ थकान मिटाने के लिए क्या तरकीब करता है? तो मुसन्निफ़ जब रेहट चलाते चलाते थक जाता और काम से भारी हो फारिग होकर, देखिए भारी लिखिए, फारिग होकर, काम से फारिग हो जाता था तो पहले पूरे बदन में अच्छी तरह तेल मालिश करता था, फिर पानी गर्म करता था और उसी गर्म पानी से अच्छी तरह गुस्ल करता। उस गुस्ल से, इस अमल से, इस अमल से मुसन्निफ़ के दिन भर की थकावट दूर हो जाती और जिस्म फूल की तरह हल्का और लतीफ़ हो जाता। तो थकान मिटाने के लिए मुसन्निफ़ ये सारी तरकीबें करता था। तिरानवे नंबर क्वेश्चन की रत्ता की मौत कैसे हुई? रत्ता की मौत देखिए, रेहट, रेहट नहीं है, रत्ता एहसान दानिश के साथ, यहाँ पर रत्ता रहेगा, रत्ता, रत्ता एहसान दानिश के साथ रेहट पर काम करता था। रेहट का काम दरअसल बहुत मेहनत तलब था। उस, इस काम को बै, बैल किया करते थे। कौन करता था? गाय, बैल, भैंस वगैरह करते थे। तो ये रेहट चलाने का काम कौन किया करते थे? तो बैल किया करते थे, लेकिन बैल नहीं मिलने पर यह काम आदमी से लिया जाता था। रत्ता अपने घरेलू मजबूरी की वजह से रेहट चलाने का काम करता था, लेकिन कुछ ही दिनों के बाद उसके पेट में दर्द होने लगा, लेकिन मजबूरी थी, वह काम पर जटा रहा। आखिरकार तीन चार दिनों तक काम पर नहीं आया। फिर मालूम हुआ कि उसे तीन चार खून के दस्त आए और बस दुनिया को खैराबाद कह गया। तो इस तरह रत्ता की मौत हो जाती है। घरेलू मजबूरी होने की वजह से वो रेहट पर लगातार काम में जटा रहा, जिसकी वजह से उसके पेट में भी दर्द था पहले से ही, और लगातार काम करने की वजह से उसकी मतलब चार पांच खून के दस्त आए और उसकी मौत हो गई। रेहट के पानी से कौन कौन से काम लिए जाते थे? तो रेहट के पानी से ढेर सारे काम लिए जाते थे। रेहट के पास एक नाली नाली निकलती थी जो हौज में जाती थी। हौज पूरा भरा रहता था और हर वक्त पानी से भरा रहता था और बड़ा भी था। उस हौज के पानी से ईंटें भिगाई जाती थीं और गाढ़ा चूना भी बनाया जाता था और दीवारों पर भी छिड़का जाता था। पंचानवे नंबर सवाल है कि सौदागर ने बादशाह के साथ कैसा सलूक किया? तो सौदागर ने बादशाह के साथ धोखेबाजी का सलूक किया था।
छियानवे नंबर क्वेश्चन है कि बादशाह की परेशानी क्यों बढ़ गई? बादशाह की परेशानी बेगम के खो जाने की वजह से बढ़ गई। सौदागर धोखा देकर बादशाह की बेगम को ले गया और काफिले के साथ दूर निकल गया। बादशाह दोपहर तक बेगम का इंतज़ार करता रहा, लेकिन जब बेगम नहीं आई तो सोचा कि खुद जाकर तलाश करना चाहिए। दोनों लड़कों के साथ तलाश में निकला। बहुत तलाश किया, लेकिन सिवाय पाँव के निशान के कुछ न मिला। मजबूरन बच्चों के साथ बच्चों के साथ लेकर उसी तरफ चल दिया। बच्चों को साथ लेकर उसी तरफ चल दिया। चंद कदम चला होगा कि रास्ता भूल गया और परेशानियां बढ़ती चली गईं। तो इस तरह बादशाह की परेशानियां बढ़ गई। संतानवे नंबर क्वेश्चन है कि बादशाह के बच्चे कहाँ गए? तो बेगम की तलाश में जब बादशाह अपने बच्चों के साथ चला तो एक दरिया के किनारे पहुंचा। दरिया में न पुल था न कश्ती थी। मजबूरन एक लड़के को दरिया के किनारे बिठाया और छोटे को कंधे पर लेकर दरिया में उतर गया। अभी आधा दरिया पार किया था कि दरिया के किनारे वाले लड़के को भेड़िया उठा ले गया और वह चिल्लाया, मगर बादशाह ने जैसे ही उसकी तरफ देखा, इधर से उसके कंधे पर से छोटा वाला बच्चा गिर गया। इस तरह बड़े लड़के को भेड़िया उठा ले गया और छोटा बेटा जो है वो दरिया में डूबकर मर गया। अंठानवे नंबर क्वेश्चन है कि बादशाह किस मिजाज का आदमी था? तो बादशाह बहुत अच्छे मिजाज का आदमी था। वह नेकी और इंसाफ को पसंद करता था। उसकी नेकी की वजह से पूरे मुल्क में अमन व ईमान कायम था। उसके नेक सिफत के वजह से अवाम बादशाह को फ़रखंदा बख्त और खुदा दोस्त वगैरह अलक़ाब से पुकारते थे। कोई भी साइल जैसे ही कोई सवाल करता तो फ़ौरन उसकी फ़रियाद सुनी जाती और उसकी ज़रूरत को पूरा की जाती थी। सौदागर ने बादशाह से क्या कहा? तो सौदागर ने बादशाह के साथ फ़रेब किया। क्या कहा नहीं, क्या किया रहेगा यहाँ पर, क्या किया? तो सौदागर ने बादशाह के साथ फ़रेब किया और कहा कि मैं एक ताजिर हूँ, काफ़िला बाहर उतरा है, मेरी बीवी को दर्द हो रहा है, दाई की तलाश में देर हो रही, देर देर से हूँ, एक मिनट रुक जाए, दाई की तलाश में देर से हूँ, दाई मिलती ही नहीं है। आप बुज़ुर्ग आदमी हैं, मेहरबानी कीजिए और आप अपनी नेक बख्त बीवी को खुदा के वास्ते मेरे साथ जाने दीजिए ताकि मेरी बीवी को तकलीफ़ से निजात मिले। ये बात कहकर सौदागर जो है ना उसकी बीवी को लेकर चला जाता है। चूहों से बचने की तलकीन करने वाले इश्तहार के उन्वान में लोगों ने किस बात का इजाफ़ा किया? तो असल इश्तहार था न चूहा न प्लेग, और इजाफ़ा किया गया न चूहा न प्लेग और न क्वारंटीन, न क्वारंटीन का इजाफ़ा कर दिया गया। एक से एक नंबर सवाल पर हम लोग पहुंच चुके हैं। अब मात्र चालीस क्वेश्चन बचा हुआ है, ठीक है ना। चलिए आप लोगों को अंत तक बने रहना है और ये टोटल subjective क्वेश्चन टॉप एक से चालीस subjective क्वेश्चन को कंप्लीट करना है। अब मात्र चालीस क्वेश्चन बच, बचा हुआ है, अब ज़्यादा समय नहीं है, बहुत जल्द कंप्लीट भी हो जाना वाला है, ठीक है। तो आप लोग को अंत तक बने रहना है। देखिए एक से एक नंबर सवाल है कि क्वारंटीन अफसाने में सफाई का काम करने वाला भागो का पूरा नाम क्या था? तो विलियम भागो था। क्वारंटीन ज़्यादा अमवात का बास क्यों है? तो क्वारंटीन ज़्यादा अमवात का बास इसलिए है कि क्वारंटीन में बहुत से मरीज़ अपने सामने बहुत से लोगों को दम तोड़ते हुए देखकर वहीं वह भी हिम्मत हार बैठते थे। कई मरीज़ तो ऐसे थे जो दूसरे मरीज़ को अपने सामने मरते देखकर मौत से पहले ही मर गए। ठीक है, इस वजह से ज़्यादा अमवात का बास बनना था क्वारंटीन। ज़रूरत से ज़्यादा ब्रांडी पी लेने का डॉक्टर पर क्या असर हुआ? तो ज़रूरत से ज़्यादा ब्रांडी पी लेने का डॉक्टर की सेहत पर यह असर हुआ कि उसके दिल, उसका दिल धक धक करने लगा, नब्ज़ घोड़े की तरह दौड़ने लगी और डॉक्टर एक पागल की तरह इधर उधर भागने लगा। उसे यह भी शक होने लगा कि उस पर प्लेग के जरासीम का असर तो नहीं हो गया। वह बहुत खौफजदा हो गया था, लेकिन जैसे जैसे ब्रांडी का नशा उतरा तब उसको पता चला अच्छा ये जो है ना हमको प्लेग नहीं हुआ है। ठीक है, एक सौ चार नंबर क्वेश्चन कि बड़े पादरी लाबे क्या कहते हैं? बड़े पादरी लाबे अक्सर ईसाई मज़हब की तबलीग के लिए क्वारंटीन इलाके में आते रहते हैं। वह पादरी लाबे कहते थे कि खुदावंद यीशु मसीह, ठीक है, यीशु मसीह की तालीमात में से एक अहम तालीम यह है कि बीमारी की मदद में अपनी जान तक कुर्बान कर डालो। और, और एक मिनट रुको, प्लेग से देखिए, प्लेग से यहाँ पर परी लिखा गया है, <laughs> कभी कभी मैं भी कंफ्यूज हो जा रही हूँ, परी नहीं रहेगा प्लेग रहेगा। प्लेग से बचने के लिए अलग अलग तरीके भी बताया करते थे कौन? बड़े पादरी लाबे। ठीक है, एक सौ पाँच नंबर क्वेश्चन है कि बड़े पादरी नहीं है, क्वेश्चन नंबर फाइव है, वन हंड्रेड फाइव कि डॉक्टर प्लेग से अपनी हिफाजत के लिए क्या करता था? तो डॉक्टर प्लेग से अपनी हिफाजत के लिए शाम को घर आने पर घर आने पर कार्बालक साबुन से हाथ धोता था। देखिए यहाँ पर चलो नहीं रहेगा, कार्बानल कार्बालक साबुन से हाथ धोता था। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। डॉक्टर प्लेग से अपनी हिफाजत के लिए शाम को घर आने पर कौन से साबुन से हाथ धोता था? तो कार्बालक साबुन से हाथ धोता था और जरासीम को मार देने वाले गर्म पानी से गरारे किया करता था। पेट को जला देने वाली गर्म कॉफ़ी या फिर ब्रांडी पी लेता था। फिर भी डॉक्टर के दिल व दिमाग पर प्लेग का खौफ सवार रहता था। ठीक है, तो ये हो गया। आगे बढ़ते हैं फटाफट। एक सौ छः नंबर क्वेश्चन कि किस इनकलाब में तब्दीली की रफ्तार बहुत धीमी रही है? तो पुरतशद्दुद इनकलाब में तब्दीली की रफ्तार बहुत धीमी रही है। एक सौ सात नंबर क्वेश्चन है कि कामिल इनकलाब के बाद कौन सी तब्दीलियाँ वाक़ वाक़ई होंगी, सबक के हवाले से जवाब दीजिए। तो कामिल इनकलाब के बाद जेपी ने जिस तरह के ख़यालात का इजहार किया है और उनका जो खुतबा कामिल इनकलाब के उन्वान से हमारे निसाब में शामिल है, उसकी रोशनी में अगर इनकलाब कामयाबी की मंजिल को पहुंच जाती है तो उम्मीद है कि समाजी हैसियत में नुमायाँ तब्दीली आएंगी, मुख्तलिफ़ किस्म की समाजी बुराइयाँ समाज से ख़त्म हो जाएंगी, जैसे छुआछूत, जात पात और फ़िरका वारियत जैसी बुराइयाँ खुद ब खुद दूर हो जाएंगी।
अगला क्वेश्चन 108 नंबर कि जोश के हम असर तीन शोरा के नाम बताइए। तीन शोरा का नाम बताना है तो देखिए एक में दे दिया गया है फैज़ अहमद फैज़, दूसरे में है जमील मज़हरी और तीसरे में है अमीक हनफी। ज़िंदानी से क्या मुराद है? तो ज़िंदानी से मुराद जेल में रहने वाले कैदी। ठीक है, जब आज़ादी के दीवाने परवाने हरकत में आ जाते हैं तो सुल्तान वक्त का चेहरा बेनूर क्यों हो जाता है? तो जब आज़ादी के दीवाने परवाने हरकत में आ जाते हैं तो वह दुनिया में कोई भी इनकलाब, कोई भी क्रांति ला सकते हैं और किसी भी ज़ालिम व जाबिर हुक्मरानों की हुकूमत का तख्ता पलट कर सकते हैं। इसलिए इस खौफ से सुल्तान वक्त का चेहरा जो है ना बेनूर हो जाता है। एक तूफ़ान बला किसके लिए मुंतज़िर है? तो एक तूफ़ान बला शायर के लिए मुंतज़िर है। रात हंस हंस कर शायर से क्या कहती है? तो रात हंस हंस कर शायर से यह कहती है कि ए दिल के गम पालने वाले और दिल के वहशत वाले शायर, अपने गम और वहशत की कश्मकश से बाहर निकलो और उससे निजात हासिल करो। निजात हासिल करने का तरीका यह है कि रात के वक्त शहर की जगमगाती जागती सड़कों और झिलमिलाते कुमकुमों का नज़ारा करो। आसमान पर तारों का जाल और किसी टूटे हुए तारों की फुलझड़ी खुद रात भी शायर को रुसवाई वाले अमल करने का दावत देती है। 113 नंबर क्वेश्चन है कि असर हाजिर के चंगेज़ के साथ शायर क्या सलूक करना चाहता है? तो शायर मौजूदा दौर के चंगेज़ के हाथों से उसका हथियार छीन लेना चाहता है और उसका खंजर तोड़ देना चाहता है। उसके ताज पर जो दमकता और चमकता हुआ पत्थर है वह उसे भी तोड़ देना चाहता है। शायर का कहना है कि इस जालिम और जाबिर चंगेज़ के खंजर को तोड़ने की हिम्मत अगर दूसरे में नहीं है तो मैं ही आगे बढ़कर इस खंजर को तोड़ देना चाहता हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन, शायर के दिल में गम और वहशत क्यों है बताएं। देखिए जवाब में लिखा गया है कि शायर के दिल में गम और वहशत इसलिए है कि वह जिस कश्मकश में मुब्तला है उससे निजात हासिल कर लेना चाहता है। रात की जगमगाती जागती सड़क के झिलमिलाते कुमकुमों को मैं आसमान कुमकुमों और आसमान पर तारों का जाल और किसी टूटे हुए तारों की फुलझड़ी, गर्ज के शहर की रात का हर मंजर शायर को झिझोड़ देता है और यही वजह है कि शायर के दिल में गम और वहशत पैदा हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, शायर ने खुद को नाशाद और नाकाम क्यों कहा है? शायर ने अपने आप को नाशाद और नाकारा इसलिए कहा है कि वह नामुआफ़िक हालात से गुजर घबराया हुआ है, इसलिए इस परेशानी में वह अपने गम दिल को, वहशत दिल को पुकारता है, यानी कि अपने गम दिल को, अपने वहशत दिल को पुकारता है और कहता है कि शहर की रात की रंगीनियाँ और इन रंगीनियों में मैं नाशाद और नकारा बना हुआ हूँ। 116 नंबर क्वेश्चन है कि हैदराबादी उलमा के मुताबिक वली का पूरा नाम और जाए पैदाइश बताइए। तो हैदराबादी उलमा के मुताबिक वली का पूरा नाम सैयद वली मोहम्मद और मुकाम पैदाइश क्या है? औरंगाबाद है। पी के बैराग का मानी क्या होता है? तो इसका मतलब होता है महबूब का संन्यास लेना। ठीक है, तारीख़ अदब में वली किसके दरमियान एक पुल की तरह दिखाई देते हैं? याद रखिएगा शुमाल और जुनूब के दरमियान।
एक सौ उन्नीस नंबर क्वेश्चन की वली की शायरी की दो खूबियों को वाज़ा कीजिए। तो देखिए वाज़े कर दिया गया है। वली की शायरी की पहली खूबी यह है कि उनकी शायरी में तशबीहात और इस्तिआरात का बेहतरीन इस्तेमाल है। ज़ुबान की सतह पर वली के यहाँ हैरत अंगेज़ सादगी और सफाई देखी जाती है। वली के बाद बिल्कुल मौजूदा ज़माने वली की वली के बाद वली के बाद बिल्कुल मौजूदा ज़माने के मालूम होते हैं। बात यहाँ पर बात रहेगा, ठीक है। वली की शायरी की दूसरी खूबी यह है कि उनमें हिंदुस्तानियत का बहुत ज़्यादा असर है। उनके यहाँ जो अल्फाज मिलते हैं वो ज़्यादातर हिंद आराई हिंद आर्याई होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन एक सौ बीस नंबर सवाल है कि रासिख अज़ीमाबादी ने खुसूसन किस किस सन में किस किस सन नहीं सिन्फ किस किस सिन्फ में तबा आजमाई की है। तो जवाब में लिखा हुआ है कि रासिख ने खुसूसन गज़ल, कसायद, रुबाइयात और मसनवियात में तबा आजमाई की है। रासिख किसके शागिर्द थे? तो मीर तकी मीर के शागिर्द थे। रासिख अज़ीमाबादी ने किन किन शायरों से इस्लाह ली? तो रासिख अज़ीमाबादी ने यूँ तो कई शुरा से अपने कलाम में इस्लाह ली, लेकिन दो उस्ताद शुरा के नाम ख़ास तौर से काबिल ज़िक्र है, जिनमें एक मिर्ज़ा मोहम्मद फ़िदवी हैं, जिनसे रासिख जिस जिससे रासिख जो है ना इब्तिदा में शायरी में इस्तिला लिया करते थे। फिर आगे चलकर बादशाह गज़ल मीर तकी मीर की शागिर्दी रासिख अज़ीमाबादी ने इख्तियार की और मीर की शागिर्दी पर रासिख अज़ीमाबादी को फ़ख्र होता है। एक सौ तेईस नंबर क्वेश्चन है कि रासिख की मौत कब और कहाँ हुई? तो रासिख बुढ़ापे में तसव्वुफ़ की तरफ मायल हो गए थे। नामुआफ़िक हालात की शिद्दत के नतीजे में अक्सर बीमार पड़ने लगे थे। आखिरकार अज़ीमाबाद के पटना सिटी के मोहल्ला लोधी कटरा में पैंसठ साल की उम्र में अट्ठारह सौ तेईस ईस्वी में रासिख का इंतकाल हो गया और मोहल्ला लोधी कटरा में ही इनको मफदू दफन कर दिया गया, यानी कि मोहल्ला लोधी कटरा में ही मदफून हुए। एक सौ चौबीस नंबर सवाल है कि मीर की तरबियत का रज़ाक सलाम बिन रज़ाक पर क्या असर हुआ? ठीक है, तो देखिए लिखा गया है आंसर कि मीर तकी मीर की तरबियत का, यहाँ पर रज़ाक नहीं रहेगा, रासिख रहेगा। ठीक है, मीर तकी मीर की तरबियत का रासिख पर क्या असर हुआ? तो मीर तकी मीर की तरबियत का रासिख की शख्सियत पर जो है ना बहुत ही अच्छा असर हुआ था। उनकी शायरी में असातिज़ा जैसी पुख्तगी आ गई थी, यानी कि रासिख अज़ीमाबादी के उस्ताद यानी कि टीचर थे मीर तकी मीर, तो इस वजह से ये जिसके स्टूडेंट थे यानी कि रासिख की शायरी पर जो है ना उनके उस्ताद यानी कि टीचर जैसी पुख्तगी आ गई थी, उन्हीं का रंग देखने को मिल रहा था। उनकी शायरी पर मीर का रंग व आहंग छाया हुआ रहा। ठीक है, फ़ारसी ज़ुबान के किन कसीदा निगारों को सौदा ने अपना नमूना बनाया है? तो फ़ारसी ज़ुबान में कई शायर ऐसे थे जो कसीदा निगारी के अलावा कसीदा निगारी के लिए मशहूर हैं। देखिए एक बार फिर से क्वेश्चन में पढ़ देती हूँ। फ़ारसी ज़ुबान के किन कसीदा निगारों को सौदा ने अपने लिए नमूना बनाया? तो फ़ारसी ज़ुबान में कई शायर ऐसे थे जो कसीदा निगारी के लिए मशहूर हैं। इनमें से राजुद्दीन अली ख़ां आरज़ू ऐसे फ़ारसी शायर थे जिनको सौदा ने अपने कसीदा निगारी का नमूना बनाया और अपने कसायद में ख़ान आरज़ू की कसायद की तकलीद की।
एक सौ छब्बीस नंबर क्वेश्चन की कसीदा की इब्तिदा किस ज़ुबान में हुई थी? तो कसीदे की इब्तिदा सबसे पहले अरबी ज़ुबान में हुई थी। अरबी के असर से कसीदा निगारी फ़ारसी ज़ुबान में पहुंची और फ़ारसी के असर से उर्दू में कसायद का चलन बढ़ा। कसीदा के अज्जाए तरकीबी आप लोगों को बताना है, मतलब क्या क्या चीज़ें कसीदे में होनी चाहिए। तो पहला है तशबीब, दूसरा है गुरेज, तीसरा है मदा, चौथा है तलब और पांचवा है दुआ। लेकिन रिवायती तौर पर इन तमाम अज्जाए के लिए अलग अलग कवानीन तय किए गए हैं। तशबीब में आमतौर पर कसीदा निगार तमहीद के तौर पर कुछ अशार कहता है, जिसमें बाज़ अशार मनाज़िर फ़ितरत से मुताल्लिक़ होते हैं और बाज़ अशार हुस्न व इश्क से भी मुताल्लिक़ होते हैं। यही वजह है कि कसीदे का यह हिस्सा आगे चलकर शायरी का एक सिन्फ़ हो गया और गज़ल के नाम से मारूफ़ हो गया। ठीक है, एक सौ अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन की साथ ही हाथ बढ़ाना गीत में कितनी बार आया है? तो छः बार आया है। फौलादी है सीने अपनी फौलादी है बाहें से क्या मुराद है? फौलाद के मानी लोहा होता है, जिस तरह लोहा सख्त होता है उसी तरह मज़दूरों के बाजू और उनके सीने लोहे की तरह सख्त होते हैं। किसके चाहने से चट्टानों में राह पैदा हो सकती है? तो मज़दूरों के चाहने से चट्टानों में राह पैदा हो सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक सौ इकतीस नंबर क्वेश्चन, मात्र और दस क्वेश्चन बचा हुआ है, आप लोगों को अंत तक बने रहना है और सारा क्वेश्चन कंप्लीट करना है। सवाल है कि मेहनत के पैरों में दौलत की जंजीरें से क्या मुराद है? तो शायर साहिर लुधियानवी ने ज़ेर निसाब गीत के आखिरी बंद में मेहनत के पैरों में दौलत की जंजीरें एक मिसरे में इस्तेमाल किया है। पूरा मिसरा इस तरह है कि कब तक मेहनत के पैरों में दौलत की जंजीरें, जिसे शायर ने एक ख़ास पस मंज़र में लिखा है। वह यह है कि हिंदुस्तान में इनकलाब आ रहा था और कारखानों में जदीद मशीनें लगाई जा रही थी। नतीजा ये हुआ कि मेहनतकश मज़दूरों को अपने काम से ज़बरदस्ती सुबुकदोश होना पड़ रहा था, जिससे रोज़गार के मसाइल पैदा हो रहे थे। इन हालात में मज़दूरों में मायूसी और नाउम्मीदी पैदा हो रही थी। उन्हें मज़दूरों के लिए लड़ने और उनका हौसला बढ़ाने के लिए साहिर ने यह गीत लिखा है। एक सौ बत्तीस नंबर सवाल है कि वली का असल नाम और मुकाम पैदाइश गुजराती मुहक्किकीन की नज़र में क्या है? तो गुजराती मुहक्किकीन की नज़र में वली का असल नाम शाह वलीउल्लाह और मुकाम पैदाइश, ठीक है, हैदराबाद शायद बताए थे, ठीक है, मुकाम पैदाइश यहाँ पर छूट गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। एक सौ तैंतीस, आप लोग को अगर मैं आप लोग को ऑलरेडी पढ़ाई भी हूँ तो अगर आप लोग को याद है तो कमेंट में लिख कर ज़रूर बताइएगा, नहीं तो यहाँ पर टाइपिंग मिस्टेक है, थोड़ा सा मिट गया है यहाँ पर। एक सौ तैंतीस नंबर क्वेश्चन है कि रश्क के ची से आप क्या समझते हैं? तो रश्क के ची से मुराद चीन के महबूब की खूबसूरती की मिसाल है। शिकस्त ज़िंदा का ख्वाब की ताबीर क्या है? तो ताबीर है मुल्क की आज़ादी। एक सौ पैंतीस नंबर क्वेश्चन की जोश के पाँच तसानीफ़, जोश के पाँच तसानीफ़ यानी कि क्रिएशन का नाम लिखिए। पहला में लिख दिया गया है रूह अदब, दूसरा में है नक्श निगार, तीसरा में है यादों की बारात, चौथा है शोला व शबनम और पांचवा है हर्फ व हिकायत। ठीक है, एक सौ छत्तीस नंबर क्वेश्चन है कि वेदांत का फ़लसफ़ा विवेकानंद ने अमेरिका के किस शहर में पेश किया था? तो वो शहर शिकागो में पेश किए थे। बेदी के पहले अफसानवी मजमुआ का नाम क्या है, यानी कि कहानी की किताब का नाम क्या है? तो बेदी के पहले अफसानवी मजमुए का नाम दाना व दाम है। वबा पर काबू पा लेने के बाद डॉक्टर को कौन सा ओहदा हासिल हुआ? तो वबा पर काबू पा लेने के बाद डॉक्टर को लेफ्टिनेंट कर्नल का ओहदा हासिल हुआ था, पोस्ट मिला था।
139 क्वेश्चन है कि हर मुल्क मुल्क मास्त से क्या मुराद है? तो इसका मतलब होता है सारी ज़मीन हमारी है। 140 और लास्ट सवाल कि बाग़ बहार में कितने दरवेशों के वाक़यात को बयान किया गया है? तो बाग़ बहार में चार दरवेशों के वाक़यात को बयान किया गया है।
तो चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। I hope आप लोगों को ये 140 subjective क्वेश्चन, टॉप 140 क्वेश्चन समझ में आया होगा। कोई भी डाउट है तो कमेंट में लिखकर पूछ लीजिएगा। बाकी मैं आप लोगों को जो कुछ भी समझाई अगर समझ में आया है तो वीडियो को अभी तक लाइक नहीं की है तो फटाफट लाइक कर दे वीडियो को और जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दे ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके और सभी लोगों का भला हो। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर ऑन कर लीजिएगा ताकि जब भी, भी वीडियो अपलोड हो या फिर लाइव क्लास हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।